हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम रिवाइज करने वाले हैं class 10th physics का chapter magnetic effects of electric current. आज के इस सेशन में ये पूरा का पूरा चैप्टर हम एक साथ रिवाइज करने वाले हैं, यानी कि ये होने वाला है एक वन शॉट लेक्चर हमारे chapter magnetic effects of electric current का। इससे पहले हमने chapter light, the human eye and the colourful world और चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी, इन तीनों ही चैप्टर्स को अच्छी तरीके से रिवाइज कर लिया है और आज के इस सेशन में हम एक न्यू चैप्टर रिवाइज करने वाले हैं। बेसिकली आज के इस सेशन में ना इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स आपके इस बार के सिलेबस में है, यानी कि 2021 सेशन के सिलेबस में है, उन सभी टॉपिक्स को हम रिवाइज करेंगे। और रिवाइज कैसे करेंगे तो आज के सेशन में हम देखने वाले हैं बहुत सारे सिमुलेशंस। सिमुलेशंस मतलब कि कुछ ग्राफिक्स, कुछ एनिमेशंस, यानी कि आज के सेशन में हम बहुत सारे एनिमेशंस और सिमुलेशंस के थ्रू ये पूरा का पूरा चैप्टर एक साथ रिवाइज करेंगे। तो चलिए जल्दी से आज के सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलने वाले हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारे ये सेशन, जहां हम रिवाइज करने वाले हैं magnetic effects of electric current. तो भाई जब हमारे रिवीजन की गाड़ी शुरू होती है, हमारी जो रिवीजन की जर्नी शुरू होती है वो कहाँ से होती है? फर्स्ट टॉपिक के साथ, जो कि है magnetic effect of electric current. क्या मतलब है इस टॉपिक का? मतलब ये है कि जो इलेक्ट्रिक करंट होता है हमारा, वो एक मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। क्या बोला मैंने? मैं रिपीट कर देती हूँ कि जो इलेक्ट्रिक करंट है हमारा वो एक मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। और ये वाली बात हमसे सबसे पहले किसने बोली थी? तो हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने बोली थी। कब बोली थी? 1820 में। बेसिकली सर ओर्स्टेड ने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था और उस एक्सपेरिमेंट से उन्होंने ये कंक्लूड किया था कि भाई जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है किसी कंडक्टर के थ्रू, तो वो एक इलेक्ट्रिक करंट जो है एक मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। यानी कि जिस कंडक्टर के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है वो कंडक्टर किसकी तरह बिहेव करता है? एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। भाई एक मैग्नेट ही तो मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस कर सकता है ना। तो अगर मैं बोल रही हूँ कि एक कंडक्टर में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है और इस इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो होने के कारण एक मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है, तो ये मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करने वाला है कौन? वही कंडक्टर जिसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है। यानी कि हमारा जो कंडक्टर है जिसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट है वो क्या बन गया है? एक मैग्नेट बन गया है। तो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में डायरेक्टली ये सवाल आता है कि भाई हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट को एक्सप्लेन करिए, क्या था वो एक्सपेरिमेंट। तो इससे पहले कि हम आ, सर ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट को हम रिवाइज करें, मैं चाहती हूँ कि हम एक सिमुलेशन देख लें। अब आप बोलोगे कि मैम सेशन स्टार्ट हुआ नहीं कि आपका सिमुलेशन आ गया। जी हाँ, एक्चुअली क्या है ना, सिमुलेशन चीज़ों को बहुत ही ईजी बना देता है समझने के लिए।
भाई अगर मैं आपसे आज से 10 साल बाद पूछूं भी कि भाई कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, तो आप मुझे फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में उसका जवाब दे दोगे। क्यों? क्योंकि वो मूवी आपने देखी है, वो ग्राफिक्स आपके दिमाग में छपे हुए हैं, वो वीडियो, वो क्लिपिंग आपके दिमाग में छपी हुई है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि ज़रा मुझे बताओ पोटेंशियल डिफरेंस और करंट के बीच में क्या रिलेशन है, तो आप बोलोगे कि अरे वो तो हमको याद ही नहीं आ रहा, हाँ कभी पढ़ा था किसी ज़माने में, लेकिन अब नहीं भूला है ना। पिछले सेशन में मैंने आपको पोटेंशियल डिफरेंस और करंट के बीच में क्या रिलेशन होता है ये सिमुलेशन से एक्सप्लेन करने की कोशिश करी थी। तो सिमुलेशन हम ऑलरेडी देख चुके हैं प्रीवियस सेशन में। आज के सेशन में भी सिमुलेशंस देखेंगे। तो मैं आपसे ये उम्मीद कर रही हूँ कि अभी तक जितने भी सिमुलेशंस हम देखते आ रहे हैं वो सभी आपके दिमाग में अच्छी तरीके से बैठ रहे होंगे, ठीक है। तो देखो इस सिमुलेशन में मैं आपको एक्सप्लेन क्या करना चाह रही हूँ वो मैं आपको बता देती हूँ। मेरे पास यहाँ पे एक बार मैग्नेट है, सभी के सभी को पता है बार मैग्नेट क्या होता है, ठीक है। इसका एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है। और साथ ही साथ मेरे पास क्या है, एक कंपास है। कंपास यानी कि वही वाली डिवाइस, वही वाला इंस्ट्रूमेंट जिससे कि हम डायरेक्शन जो है ना पता करते हैं। और बेसिकली मेरा ये जो कंपास है ना वो अभी एक मैग्नेट की तरह ही बिहेव कर रहा है। क्यों बिहेव कर रहा है? क्योंकि कंपास के अंदर जो एक पतली सी नीडल होती है ना वो एक मैग्नेट होती है, इसीलिए उस कंपास की नीडल को हम मैग्नेटिक नीडल भी कहते हैं। तो अभी इस समय मेरे पास दो मैग्नेट्स हैं, एक है बार मैग्नेट और एक है मेरे पास कंपास, ठीक है। अब इनिशियली हुआ क्या, जब बार मैग्नेट और कंपास को मैंने दूर दूर रखा था तो आप देख रहे होंगे, यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा होगा, यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे होंगे आप कि किसी भी मैग्नेट में किसी भी तरह का कोई डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है, ना बार मैग्नेट मूव कर रहा है अपनी जगह से और ना ही इस कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल है वो डिफ्लेक्ट कर रही है, ना ही वो हिल रही है, है ना। तो सबसे पहले हमने क्या देखा, क्या सीखा इस सिमुलेशन से कि हमारे पास एक बार मैग्नेट है, हमारे पास एक कंपास है, दोनों को ही जब हम दूर दूर रखते हैं तो दोनों के ही बीच में आप बोल सकते हो कि ना बार मैग्नेट अपनी जगह से हिल रहा है, ना उसमें कोई डिफ्लेक्शन हो रहा है, ना ही कंपास की मैग्नेटिक नीडल में किसी भी तरह का कोई डिफ्लेक्शन है। लेकिन क्या हो कि अगर मैं इस बार मैग्नेट को अपने इस कंपास के पास लेकर के जाऊं और कुछ इस तरीके से मैं इसे घुमाऊं, तो देखो जैसे ही बार मैग्नेट इस कंपास के पास आया, कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल थी वो क्या करने लगी, कंपास की मैग्नेटिक नीडल देखो डांस करने लगी। डांस करने का मतलब क्या है, डांस करने का मतलब ये है कि कंपास की मैग्नेटिक नीडल में क्या हो गया है, एक डिफ्लेक्शन आ चुका है। इनिशियली जब कंपास और हमारा ये जो बार मैग्नेट है ये दोनों आपस में दूर दूर थे, कोई डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा था, मैग्नेटिक नीडल जैसी थी वैसी थी। लेकिन जैसे ही बार मैग्नेट पहुंचा इस नीडल के पास तो देखो नीडल जो है डांस करने लगी, यानी कि इसमें डिफ्लेक्शन होने लगा। अब सवाल ये है कि आखिर ऐसा हुआ तो हुआ क्यों, क्यों कंपास की मैग्नेटिक नीडल बार मैग्नेट के पास आते ही डांस करने लगी, यानी कि डिफ्लेक्शन शो करने लगी? तो इसका जवाब ये है कि यहाँ पे हमारे पास जो दो मैग्नेट्स हैं ना, उन दोनों की ही मैग्नेटिक फील्ड आपस में क्या करने लगती है, इंटरैक्ट करने लगती है। भाई मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है मैग्नेट की, इसके ऊपर भी हम अभी ही इसी सेशन में कुछ दो तीन मिनट बाद चर्चा करने वाले हैं, तो चिंता की बात नहीं है कि मैम एकदम से मैग्नेटिक फील्ड बोल रही हैं, हमें तो पता ही नहीं है, हम तो भूल गए मैग्नेटिक फील्ड। कोई बात नहीं, मैं याद दिला दूंगी, ठीक है। रिवीजन हम इसीलिए तो कर रहे हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन ऑलरेडी हम ये चैप्टर पढ़ चुके हैं तो कहीं ना कहीं हमें ये बात तो पता है कि हाँ हर एक मैग्नेट की क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड होती है, ठीक है। तो बार मैग्नेट जो है इसकी भी एक मैग्नेटिक फील्ड है, कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल है इसके पास भी क्या है, अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड है। तो कुल मिलाकर के मेरे पास अभी दो मैग्नेट्स थे, दोनों ही मैग्नेट्स की अलग अलग मैग्नेटिक फील्ड्स थी और दोनों ही मैग्नेटिक फील्ड्स आपस में क्या करने लगी, इंटरेक्ट करने लगी। कब इंटरेक्ट करने लगी? जब मैं अपने इस कंपास को, सॉरी इस बार मैग्नेट को किसके पास लेकर के गई, कंपास के पास लेकर के गई। तो जैसे ही कंपास और बार मैग्नेट पास पास आए, दोनों ही मैग्नेट्स की जो मैग्नेटिक फील्ड थी वो आपस में क्या करने लगी, इंटरैक्ट करने लगी, ठीक है। और हुआ क्या, इस बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के, इस बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के दबाव में आकर के कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल है वो क्या करने लगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगी। तो इस सिमुलेशन से हम ये चीज़ कंक्लूड कर सकते हैं, भाई you know किसी भी एनिमेशन, किसी भी ग्राफिक्स को देखने के बाद, सिमुलेशन को देखने के बाद क्या कंक्लूजन हम निकालते हैं वो भी तो डिस्कस करना ज़रूरी है। तो इस सिमुलेशन से हमने क्या चीज़ सीखी है, सी हमने ये चीज़ सीखी है कि जब दो मैग्नेट्स पास पास आते हैं तो उन दोनों ही मैग्नेट्स की मैग्नेटिक फील्ड क्या करती है, आपस में इंटरैक्ट करती है। बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के जो मैग्नेटिक नीडल है वो क्या करने लगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगी। तो यदि आपको किसी मैग्नेट को क्या करवाना है, डिफ्लेक्ट करवाना है, तो क्या करना पड़ेगा आपको, किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड को उसके पास लेकर के आना पड़ेगा। क्या कंक्लूजन निकला कि अगर आपको किसी मैग्नेट को डिफ्लेक्ट कराना है, उसमें डिफ्लेक्शन शो कराना है, तो इसके लिए आपको किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड को उसके पास लाना पड़ेगा, तभी दोनों मैग्नेट्स की मैग्नेटिक फील्ड आपस में क्या करेंगी, इंटरैक्ट करेंगी और दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के आपका जो मैग्नेट है वो क्या करेगा, डिफ्लेक्शन शो करेगा। ठीक है, I hope इतना सभी को समझ में आ गया होगा। अब अगर आपको ये वाला सिमुलेशन समझ में आ गया है तो अब हम चलते हैं दूसरे सिमुलेशन पर। दूसरा सिमुलेशन बेसिकली हमको ये बताएगा कि हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट एग्जैक्टली क्या था। तो अब आपको दिख रहा होगा एक एक्सपेरिमेंट का सेटअप, और ये एक्सपेरिमेंट कौन सा है भाई, ये है हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट। ठीक है, तो इस सेटअप में बेसिकली आपको एक इलेक्ट्रिक सर्किट दिखाई दे रहा होगा। इस सर्किट में आपके पास दो बैटरीज हैं, एक रजिस्टर है और दोनों ही आपस में कैसे कनेक्टेड हैं, एक बेसिकली कंडक्टिंग वायर्स के थ्रू कनेक्टेड हैं। और साथ ही साथ हमारे इस इलेक्ट्रिक सर्किट में क्या है, एक स्विच भी लगा है। तो स्विच है, बैटरीज है, रजिस्टर है और आप बोल सकते हो कि कुछ कंडक्टिंग वायर्स हैं। ठीक है, इस इलेक्ट्रिक सर्किट के पास में कौन रखा हुआ है? एक रखा हुआ है हमारा एक कंपास, ठीक है। और अभी अभी हमने सीखा है भाई कि हमारा कंपास क्या होता है, एक मैग्नेट ही होता है। अब हुआ क्या, जैसे ही मैंने इस स्विच को क्लोज किया, क्लोज किया मतलब क्या कि हमारा जो सर्किट है वो कंप्लीट हो गया, और जैसे ही सर्किट कंप्लीट हुआ तो इस सर्किट में करंट फ्लो होने लगा, और जैसे ही करंट फ्लो हुआ तो ज़रा इस कंपास की मैग्नेटिक नीडल को आप ध्यान से देखते रहिएगा। देखो क्या हुआ, इस कंपास की मैग्नेटिक नीडल क्या करने लगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगी, यानी कि डांस शो करने लगी। फिर से देख लो, अभी स्विच क्या है, ओपन है। जैसे ही मैं स्विच को क्लोज करूंगी सर्किट में करंट फ्लो होगा और कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल है वो क्या करने लगेगी, डांस करने लगेगी, यानी कि डिफ्लेक्शन शो करने लगेगी। अब सवाल ये है कि आखिर कंपास की मैग्नेटिक नीडल ने डिफ्लेक्शन शो क्यों किया? भाई अभी अभी इससे पहले जो हमने सिमुलेशन सीखा था उस सिमुलेशन में हमने you know conclude क्या किया था कि अगर आपको एक मैग्नेट को क्या करना है, डिफ्लेक्ट कराना है, तो इसके लिए आपको कोई दूसरा मैग्नेट लेकर के आना पड़ेगा। उस दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आ करके जो पहला वाला मैग्नेट है वो क्या करेगा, डिफ्लेक्शन शो करेगा। तो पहले वाले सिमुलेशन में जो हमारे पास कंपास था उसकी मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्शन शो क्यों कर रही थी, क्योंकि उसकी मैग्नेटिक नीडल किसके इन्फ्लुएंस में आ गई थी, बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आ गई थी। भाई उस वाले सिलेब-, उस वाले सिमुलेशन में हमारे पास बार मैग्नेट था और एक कंपास था, तो वहां पे तो ये चीज़ हमें समझ में आई थी कि हाँ मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्शन शो क्यों कर रही है, क्योंकि उसके पास आ गया है एक बार मैग्नेट। लेकिन सवाल ये है कि इस एक्सपेरिमेंट में, हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट में अब क्यों इस कंपास की मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्शन शो करने लगी? यहाँ पे तो कोई मैग्नेट है ही नहीं, कोई दूसरा मैग्नेट है ही नहीं, किसी दूसरे मैग्नेट की दूसरी मैग्नेटिक फील्ड है ही नहीं, तो किस मैग्नेट की कौन सी मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के हमारे कंपास की मैग्नेटिक मैग्नेटिक नीडल क्या कर रही है, डिफ्लेक्शन शो कर रही है। तो हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने बोला कि भाई ये जो एक्सपेरिमेंट था ना, ये एक्सपेरिमेंट में आप बोल सकते हो कि एक इलेक्ट्रिक सर्किट था और उसी इलेक्ट्रिक सर्किट के पास कंपास रखा हुआ था। तो हो ना हो कंपास में जो नीडल का डिफ्लेक्शन हुआ है ना, वो किसके कारण हुआ है, इस इलेक्ट्रिक सर्किट के कारण ही हुआ है। यानी कि इस इलेक्ट्रिक सर्किट में आप बोल सकते हो कि कंडक्टिंग वायर्स के थ्रू जैसे ही इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हुआ, इस इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो होने के कारण कंपास की नीडल क्या करने लगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगी। तो हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने हमको ये बात प्रूव कर दी कि भाई जब करंट फ्लो होता है ना किसी कंडक्टर के थ्रू, तो वो कंडक्टर एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है, और उस मैग्नेट, भाई हर मैग्नेट के पास क्या होती है, अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड होती है, यस और नो। तो उस कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड के कारण, उस कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल थी वो क्या करने लगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगी।
क्या आपको ये चीज़ क्लियर है? दोनों ही सिमुलेशन मैंने आपको दिखा दिए हैं। अब मुझे लगता है कि आप कभी भी इस चीज़ को नहीं बोलो, भूलोगे कि हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट था क्या। हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड ने अपने एक्सपेरिमेंट में ये बात क्लियरली बोली थी, वही एग्जाम में डायरेक्टली यही सवाल आता है कि हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट को एक्सप्लेन करिए, तो आप वहां पे ये लिखे, लिखोगे कि हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड ने सबसे पहले ये बताया था कि जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो एक मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। उनका एक्सपेरिमेंट क्या था, तो भाई उन्होंने एक इलेक्ट्रिक सर्किट जो है ना सेटअप किया था, जिसमें बैटरी थी, रजिस्टर था, कंडक्टिंग वायर्स थे, एक स्विच था और साथ ही साथ उस सर्किट के पास में एक कंपास रखा हुआ था। जैसे ही क्या कर रहे थे, स्विच को ऑन या ऑफ कर रहे थे, मैग्नेटिक नीडल, कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल थी उसमें डिफ्लेक्शन शो हो रहा था। डिफ्लेक्शन शो क्यों हो रहा था? क्योंकि आप बोल सकते हो कि जब कंडक्टिंग वायर्स में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हुआ तो उस इलेक्ट्रिक करंट के कारण एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो गई और उस मैग्नेटिक फील्ड से मैग्नेटिक नीडल की जो मैग्नेटिक फील्ड थी वो क्या करने लगी, इंटरेक्ट करने लगी। जब कंडक्टिंग वायर्स में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हुआ तो एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई इलेक्ट्रिक करंट के कारण, और इसी मैग्नेटिक फील्ड के साथ कंपास की मैग्नेटिक नीडल की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या करने लगी, इंटरेक्ट करने लगी, और करंट के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई है उस मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के कंपास की मैग्नेटिक नीडल क्या करने लगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम एक चीज कंक्लूड कर सकते हैं। क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि जो आ, आप बोल सकते हो कि आई है, यानी कि जो करंट है, ठीक है, हमारे पास जो करंट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किस पे, आ, किसके साथ, तो मैग्नेटिक फील्ड के साथ। हम ये ऑलरेडी चैप्टर पढ़ चुके हैं तो हमको पता है कि मैग्नेटिक फील्ड को हम कैपिटल बी से डिनोट करते हैं। तो I is directly proportional to B, ठीक है, आई किसके प्रोपोर्शनल होता है डायरेक्टली, तो मैग्नेटिक फील्ड के। अगर आपने अपने इस सर्किट में क्या कर दिया, भाई मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कैसे हुई है, क्योंकि आपने करंट फ्लो कराया है, तो I is directly proportional to magnetic field. अगर आप अपने सर्किट में करंट को क्या कर दोगे, बढ़ा दोगे, तो मैग्नेटिक फील्ड भी क्या होगी, बढ़ जाएगी। और अगर आपने करंट के डायरेक्शन को चेंज कर दिया तो क्या होगा, चलो एक काम करते हैं, करंट के डायरेक्शन को हम चेंज करके देख लेते हैं। कैसे चेंज करेंगे, आसान है, ये जो आपके सर्किट में जो बैटरी लगी हुई है ना उसकी पोलैरिटी चेंज कर दो। अभी देखो कैसे कनेक्टेड है, नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। अब एक काम करो, बैटरी को उठा करके पलटा दो। तो जब आपने बैटरी को ही घुमा दिया, इसका मतलब क्या है कि करंट के फ्लो का डायरेक्शन क्या हो गया, चेंज हो गया। जब करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज होगा ना, तो मैग्नेटिक फील्ड का भी डायरेक्शन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि जैसे ही मैं बैटरी की पोलैरिटी को चेंज करती हूँ तो जो डिफ्लेक्शन हो रहा है मैग्नेटिक नीडल में वो कुछ अलग सा हो रहा है, कभी कहीं जा रही है कभी कहीं जा रही है।
ठीक है, तो यहाँ पे हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट क्या था वो मैंने आपको बता दिया। उस एक्सपेरिमेंट से हम कंक्लूजन क्या ड्रॉ कर सकते हैं कि भाई जो करंट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मैग्नेटिक फील्ड के। अगर आपने करंट बढ़ाया है, करंट का मैग्नीट्यूड बढ़ाया है तो मैग्नेटिक फील्ड का, का जो मैग्नीट्यूड है वो भी बढ़ जाएगा, और अगर आपने करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज किया है तो मैग्नेटिक फील्ड का भी डायरेक्शन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। और यही है क्या, हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड। और ये पूरा का पूरा चैप्टर इसी एक्सपेरिमेंट के ऊपर बेस्ड है, इसीलिए मुझे दोनों सिमुलेशंस आपको दिखाना ज़रूरी था। ठीक है, अब मुझे लगता है कि किसी भी बच्चे को कोई डाउट नहीं होगा। भाई अब आप ये मत सोचिएगा कि कंपास केवल एक ही जगह पे हमने रखा है और एक ही जगह पे रख के जो है ना डिफ्लेक्शन शो हो रहा है, ऐसा नहीं है। कंपास की पोजीशन आप चेंज कर दो, कहीं और उठा करके रख दो, है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता कि कंपास आपने अपने सर्किट के पास कहाँ रखा हुआ है, कहीं भी रखो उसमें डिफ्लेक्शन तो शो होना ही होना है। क्यों? क्योंकि करंट क्या कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है, और इसी मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के मैग्नेटिक नीडल क्या कर रही है, डांस कर रही है। खत्म बात। चलो अब हम आ जाते हैं जल्दी से अपनी वापस स्लाइड्स के ऊपर। अब एक बार हमारी स्लाइड्स के ऊपर जो भी थ्योरी लिखी गई है उसको हम फटाफट से रीड कर लेते हैं। Hans Christian Oersted in 1820 discovered that a compass needle gets deflected when a current carrying metallic conductor is placed nearby it. According to him, deflection of compass needle was due to magnetic field produced by the electric current. Any change in the direction of current will show a variation in deflection. Thus, it was concluded that electricity and magnetism are related to each other. बहुत ही सिंपल सा एक्सपेरिमेंट था हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड का कि भाई या तो आप एक इलेक्ट्रिक सर्किट के पास कंपास लेकर के चले जाओ या एक कंपास के पास इलेक्ट्रिक सर्किट लेकर के चले जाओ, होगा क्या, कंपास की जो मैग्नेटिक नीडल है उसमें डिफ्लेक्शन होगा। डिफ्लेक्शन क्यों होगा, हम सबको पता है सिमुलेशन से कि भाई एक मैग्नेट में डिफ्लेक्शन तभी होता है जब वो किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के कॉन्टैक्ट में आता है, यानी कि यानी कि हम बोल सकते हो कि दोनों मैग्नेट्स की मैग्नेटिक फील्ड क्या करती है, आपस में इंटरेक्ट करती है। तो दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के पहले वाला जो मैग्नेट है वो डिफ्लेक्शन शो करता है। तो सवाल ये था कि आखिर कंपास की मैग्नेटिक नीडल में डिफ्लेक्शन शो क्यों हुआ, क्योंकि हैंस क्रिस्टियन ओर्स्टेड ने बताया कि जिस इलेक्ट्रिक सर्किट में करंट फ्लो हो रहा था उस सर्किट में ऑब्वियसली बात क्या था, कंडक्टर था, तो उस कंडक्टर में जैसे इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हुआ, इलेक्ट्रिक करंट ने एक मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस किया, यानी कि एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करी, और यही मैग्नेटिक फील्ड के इन्फ्लुएंस में आकर के जो कंपास की मैग्नेटिक नीडल थी वो क्या करने लगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगी। यानी कि करंट के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई है वो वाली मैग्नेटिक फील्ड और कंपास की मैग्नेटिक नीडल की जो मैग्नेटिक फील्ड है आपस में क्या करने लगी, इंटरेक्शन शो करने लगी। तो हुआ क्या, करंट के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई है उसके इन्फ्लुएंस में आकर के नीडल क्या करने लगी, डिफ्लेक्शन शो करने लगी। ठीक है, और करंट is directly proportional to magnetic field. Current को अगर बढ़ाया तो मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ जाएगी, करंट को अगर कम किया तो मैग्नेटिक फील्ड भी कम हो जाएगी। क्यों कम हो जाएगी? क्योंकि अल्टीमेटली इस मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस कौन कर रहा है? करंट ही तो कर रहा है ना। करंट को इंक्रीज करोगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी इंक्रीज हो जाएगी। अगर करंट के मैग्नीट्यूड, अगर आपने करंट के मैग्नीट्यूड को अगर कम कर दिया है तो मैग्नेटिक फील्ड का जो मैग्नीट्यूड है वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपने डायरेक्शन चेंज कर दिया करंट का तो फिर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। I hope इस एक्सपेरिमेंट में अब किसी को कोई डाउट नहीं होगा। चलो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, जो कि है magnetic field and magnetic field lines. अब जैसे कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं आपको मैग्नेटिक फील्ड भी एक बार फिर से रिवाइज करवा दूंगी, याद दिला दूंगी कि एग्जैक्टली मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है किसी भी मैग्नेट की। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हर एक मैग्नेट की क्या होती है, अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड होती है। अब एग्जैक्टली मैग्नेटिक फील्ड होता क्या है, है ना। तो देखो इसको हम समझते हैं एक बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल से। मेरे पास अभी क्या है, एक मैग्नेट है, ठीक है, और मेरे पास दूसरी तरफ क्या है, एक लोहे की कील है, आयरन नेल है, ठीक है। अब मुझे पता है कि मैग्नेट क्या करता है, भाई पहले भी हमने पढ़ा है कि एक मैग्नेट जो है लोहे या लोहे से बनी हुई चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो देखो जब इनिशियली मेरा मैग्नेट और मेरी ये जो आयरन नेल है यानी कि जो कील है वो आपस में कैसे थे, दूर दूर थे, तो होना क्या चाहिए था, इस मैग्नेट को, इस कील को क्या करना चाहिए था, अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहिए था, यानी कि एक अट्रैक्टिव फोर्स लगाना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या, अभी क्योंकि मैग्नेट और इस कील के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा है तो इस कील के ऊपर किसी भी तरह का अट्रैक्टिव फोर्स नहीं लग रहा था। अब क्या होगा ना, जैसे जैसे मैं इन इस मैग्नेट और इस कील के बीच में डिस्टेंस जो है कम करती जाऊंगी, क्या होगा, ये जो मैग्नेट है ना ये धीरे धीरे इस आयरन नेल के ऊपर स्ट्रॉन्ग अट्रैक्टिव फोर्स लगाता रहेगा, लगाता रहेगा, लगाता रहेगा और एक पॉइंट पे आकर के देखो इस पॉइंट पर आकर के क्या हुआ, इस मैग्नेट ने आयरन नेल को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया और आयरन नेल जाकर के चिपक गई किसके साथ, इस मैग्नेट के साथ, ठीक है। लेकिन ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इस कील के ऊपर लगा है ना, ये कहाँ लगा है, इस पर्टिकुलर डिस्टेंस पर आकर ही लगा है। इससे पहले अगर you know अगर मैं आयरन नेल को इस मैग्नेट के ऊपर चिपकाने की कोशिश करती तो शायद नहीं चिपकता। क्यों नहीं चिपकता? क्योंकि जब डिस्टेंस ज़्यादा है ना इस आयरन नेल और मैग्नेट के बीच का, तो इस आयरन नेल के ऊपर कोई भी अट्रैक्टिव फोर्स नहीं लग रहा है। ये आयरन नेल यानी कि ये कील तभी एक अट्रैक्टिव फोर्स एक्सपीरियंस करेगी जब ये इस मैग्नेट के पास आएगी, है ना। जब मैग्नेट के पास आएगी तभी आयरन नेल जाकर के मैग्नेट पर चिपकेगी। तो सवाल ये है कि ये मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है? तो मैग्नेटिक फील्ड भाई वो रीजन होता है अराउंड the magnet, जिस रीजन में आकर के या जिस रीजन में मैग्नेट क्या करता है, अपना फोर्स एक्सर्ट करता है, मैग्नेटिक फोर्स एक्सर्ट करता है। अब मैग्नेटिक फोर्स तो अट्रैक्टिव भी हो सकता है, रिपल्सिव भी हो सकता है। अभी जो मेरा मैग्नेट है वो क्या कर रहा है, एक अट्रैक्टिव मैग्नेटिक फोर्स एक्सर्ट कर रहा है, किसके ऊपर, कील के ऊपर। अगर मैं इस कील की जगह पे कोई दूसरा मैग्नेट लेकर के आ जाती, और हमें पता है कि जो ऑपोजिट पोल्स होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं और जो You know like poles होते हैं वो क्या करते हैं, रिपल करते हैं। यानी कि अगर आप एक मैग्नेट के नॉर्थ पोल को दूसरे मैग्नेट के नॉर्थ पोल के पास लेकर के आओगे तो दोनों के बीच में रिपल्शन होगा। एक पोल के नॉर्थ, एक मैग्नेट के नॉर्थ पोल को लेकर आओगे दूसरे मैग्नेट के साउथ पोल के साथ तो क्या होगा, दोनों के बीच में अट्रैक्शन होगा। यस और नो? तो लाइक पोल्स क्या करते हैं, रिपल करते हैं, और ऑपोजिट पोल्स क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, तो सवाल ये था कि मैग्नेटिक फील्ड क्या है। तो मैग्नेटिक फील्ड वो रीजन है जिसके अंदर आ, कोई मैग्नेट क्या करता है, अपना मैग्नेटिक फोर्स एग्जर्ट करता है। अब वो चाहे अट्रैक्टिव हो, फिर वो चाहे रिपल्सिव हो। ये चीज़ मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, इसकी वैल्यू क्या होती है, ये हमने अभी अभी इस एग्जाम्पल से सीखी है, इस एक्सपेरिमेंट से सीखी है कि जब मेरी ये जो कील है ये इस मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड में नहीं थी तब तक इसके ऊपर कोई अट्रैक्टिव फोर्स नहीं लग रहा था। जैसे ही ये कील इस मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड में आई, इसके रीजन में आई, इसके इलाके में आई, तो इसके ऊपर अट्रैक्टिव फोर्स लग गया। और जब तक ये इसके इलाके में नहीं थी, इसकी मैग्नेटिक फील्ड में नहीं थी, इसके ऊपर कोई अट्रैक्टिव फोर्स नहीं लग रहा था। तो क्या आपको इस चीज़ से you know clear हुआ कि मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है? मैग्नेटिक फील्ड वो रीजन होता है अराउंड the magnet, जिस रीजन में मैग्नेट अपना फोर्स एग्जर्ट कर सकता है, फिर वो चाहे अट्रैक्टिव हो, फिर वो चाहे रिपल्सिव हो। The space around a magnet in which the force of attraction and repulsion due to the magnet can be detected is called magnetic field. ठीक है, और ये क्या होती है, एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। ठीक है, तो ऐसे यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, टेस्ला होती है, named after the American engineer Nikola Tesla. तो बेसिकली मैग्नेटिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसको हम कैपिटल बी से डिनोट करते हैं और इसकी ऐसा यूनिट क्या होती है, टेस्ला होती है। ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड के बारे में इतना जानना आपके लिए सफिशिएंट है। अब सवाल ये आता है कि क्या मैग्नेटिक फील्ड हमको दिखाई देती है? भाई देखो, ये वाला जो अभी अभी हमने एक्सपेरिमेंट देखा था, एग्जाम्पल देखा था, आ, इस मैग्नेट की, जैसे कि मैंने आपको बोला कि हर एक मैग्नेट की क्या होती है, एक उसके अराउंड स्पेस होता है, उसका अपना एक इलाका होता है और उसी इलाके में वो क्या करता है, अपना मैग्नेटिक फोर्स एग्जर्ट कर सकता है। लेकिन क्या आपको इस मैग्नेट की कोई मैग्नेटिक फील्ड दिखाई दे रही है? वो इलाका दिखाई दे रहा है कि हाँ देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इस मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड है? भाई मुझे तो दिखाई नहीं दे रहा है ना। तो मैग्नेटिक फील्ड ये वो इलाका है मैग्नेट का जो कि हमें दिखाई नहीं देती है। लेकिन ज़रूरी तो नहीं है कि जो चीज़ नहीं दिखाई देती वो होती नहीं है। भाई हमारे सराउंडिंग में इतनी एयर होती है, अलग अलग उसमें गैसेज होती हैं, वाटर वेपर्स होती हैं, वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, वो हमें दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी ना कि वो है नहीं, वो बिल्कुल है। सिमिलरली हर एक मैग्नेट की अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड होती है, हाँ बस वो दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैग्नेटिक फील्ड होती नहीं है, होती है। तो अब सवाल ये है कि आखिर किसी भी मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड को हम कैसे देखें? तो उसके लिए आती है कॉल्ड मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। कौन आती हैं? Magnetic field lines. ये फील्ड लाइंस क्या होती हैं? The imaginary lines representing magnetic field around a magnet are known as magnetic field lines. ये इमेजिनरी लाइंस होती हैं बेसिकली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो कि मैग्नेट के अराउंड जो उसकी मैग्नेटिक फील्ड है उसको रिप्रेजेंट करती हैं। ठीक है, अब अगर आपको याद हो तो इसके पहले जब हम ये चैप्टर पहली बार पढ़ रहे थे, मैंने आपको सिखाया था कि किस तरीके से हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बना सकते हैं। तो देखो कैसे बनाया था। हमारे पास बेसिकली एक क्या था, बार मैग्नेट था। ठीक है, हमारे पास क्या था, एक बार मैग्नेट था, उसका एक नॉर्थ पोल था, उसका एक साउथ पोल था। ठीक है, अब इस बार मैग्नेट के ऊपर हमने क्या रखा था, एक प्लास्टिक का कवर रखा हुआ था और उस प्लास्टिक के कवर के ऊपर हमने कुछ आयरन पाउडर यानी कि आयरन फाइलिंग्स जो है हमने स्प्रिंकल करना शुरू की। जैसे ही हमने आयरन फाइलिंग्स को स्प्रिंकल करना शुरू किया, जो आयरन फाइलिंग्स थी वो कुछ अजीब से ही पैटर्न में जाकर के इस बार मैग्नेट के पास अरेंज हो गई। क्या बोला मैंने कि हमारे पास एक बार मैग्नेट था। बेसिकली अभी हम सीख रहे हैं कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है ना वो दिखती कैसी हैं। तो हुआ क्या कि हमारे पास एक बार मैग्नेट था, उसका नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है। इस बार मैग्नेट के ऊपर हमने एक प्लास्टिक की कवरिंग रखी थी, एक कवर रखा था। उस कवर के ऊपर हमने क्या किया, थोड़ा सा आयरन का पाउडर, आयरन फाइलिंग्स हमने थोड़ी सी छिड़क दी। जैसे ही हमने स्प्रिंकल किया तो हमने देखा कि जो आयरन फाइलिंग्स हैं वो कुछ इस तरीके के पैटर्न में, अजीब से पैटर्न में जाकर के उस बार मैग्नेट के ऊपर अरेंज हो गई। तो ये जो पैटर्न बना है ना आयरन फिलिंग्स का, इन्हीं पैटर्न्स को हम क्या कहते हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहते हैं। भाई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है ना केवल इमेजिनरी लाइंस होती हैं, इमेजिनरी रिप्रेजेंटेशन होता है किसी भी मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड का। सवाल ये है कि किसी भी मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दिखती कैसी हैं, तो वो कुछ इस तरीके की दिखती हैं। कैसे हमने पता किया, तो सिंपल था, एक एक्सपेरिमेंट किया था। मैग्नेट के ऊपर जो है ना, बार मैग्नेट के ऊपर प्लास्टिक का कवर रख के उसके ऊपर आयरन का पाउडर छिड़क दिया, आयरन फाइलिंग छिड़क दी। तो जैसे ही आयरन फाइलिंग छिड़की, स्प्रिंकल करी, तो आयरन फाइलिंग्स जो है कुछ एक डेफिनेट पैटर्न में जाकर के आ, आप बोल सकते हो कि बार मैग्नेट के अराउंड इकट्ठा हो गई, एक्यूमुलेट हो गई। और वो जो अजीब सा पैटर्न था ना जो कि आयरन फाइलिंग्स ने बनाया था, उसी पैटर्न को हम क्या कहते हैं, उन्हीं पैटर्न को हम कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में आता है कि भाई प्रॉपर्टीज क्या होती हैं इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की। पता है हमको कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस सब क्या होती है, लेकिन अब इनकी प्रॉपर्टीज क्या होती है, प्रॉपर्टीज देख लो एक बार। The magnetic field lines have the following properties. They originate from north pole of a magnet and ends at the south pole. क्या मतलब है कि जैसे कि हमने यहाँ पे क्या बनाया है, एक बार मैग्नेट बनाया है, ये रहा उसका नॉर्थ पोल और ये रहा क्या उसका साउथ पोल। ठीक है, तो प्रॉपर्टी ये होती है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है वो हमारे मैग्नेट के नॉर्थ पोल से निकलती हैं और कहाँ जाती हैं, साउथ पोल पे जाकर के टर्मिनेट हो जाती हैं। नॉर्थ पोल से निकलेंगी और साउथ पोल पे जाके क्या हो जाएंगी, टर्मिनेट हो जाएंगी। ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब ये कहानी किसकी है, ये कहानी है मैग्नेट के बाहर की। लेकिन मैग्नेट के अंदर क्या होता है, मैग्नेट के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कहाँ से कहाँ ट्रेवल करती हैं, वो ट्रेवल करती हैं साउथ से लेकर के टुवर्ड्स the north pole.
तो ये दो प्रॉपर्टीज हो गई हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की। पहली प्रॉपर्टी क्या है कि मैग्नेट के बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कहाँ से निकलती हैं, नॉर्थ पोल से निकलती हैं, कहाँ जाकर के टर्मिनेट होती हैं, साउथ पोल पे टर्मिनेट होती हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ किसकी, मैग्नेट के अंदर की, तो मैग्नेट के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो साउथ पोल से निकलती हैं और नॉर्थ पोल पे जाकर के टर्मिनेट हो जाती हैं। दो प्रॉपर्टीज हो गई, ठीक है। फिर तीसरी प्रॉपर्टी ये है कि ये जो फील्ड लाइंस हैं वो कैसी होती हैं, क्लोज्ड होती हैं और कंटिन्यूअस लूप्स बनाती हैं, गोल गोल। बेसिकली लूप्स का मतलब क्या होता है, छल्ले, ठीक है। तो हमारी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो क्लोज्ड होती हैं और गोल गोल छल्ले बनाती है। तो देखो यहाँ पे आपको दिख ही रहा होगा कि जब मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की, तो मैंने कभी भी इस तरह की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नहीं बनाई। कैसी? तो देखो ये हमारे पास क्या है, एक बार मैग्नेट है, ये है उसका साउथ पोल और ये है उसका नॉर्थ पोल, ठीक है। तो मैंने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को केवल यहाँ तक बना करके नहीं छोड़ दिया है ना, यहाँ तक बना करके मैंने नहीं छोड़ा, इसको मैंने पूरा कंप्लीट किया है, यहाँ से लेके यहाँ तक, बाहर से निकल के दोबारा अंदर गई है। क्यों बनाया ऐसा? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टीज ही यही होती है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या करती हैं, क्लोज्ड होती हैं और कंटिन्यूअस लूप्स बनाती हैं, गोल गोल छल्ले बनाती हैं। तो यहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस किस तरीके से गोल गोल छल्ले बना रही हैं वो आपको दिखाई दे रहा होगा। फिर इसके बाद में नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, they are crowded near the poles where the magnetic field is strong and separated far from the poles where the magnetic field is weak. अब क्या होता है ना, देखो जैसे ही हमने ये जो अपना एक्सपेरिमेंट किया था मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को you know पता करने के लिए कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एग्जैक्टली दिखती कैसी हैं, तो देखो जैसे ही हमने बार मैग्नेट के ऊपर आयरन फाइलिंग्स को हमने जब स्प्रिंकल किया तो हमने एक चीज़ नोटिस करी। पहला ऑब्जर्वेशन तो हमारा ऑब्वियसली बात है यही था कि जो आयरन फाइलिंग्स हैं वो इस मैग्नेट के ऊपर जाकर के एक अलग ही पैटर्न में जाकर के एक्यूमुलेट हो गई थी, है ना। और उसी पैटर्न को हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहते हैं। लेकिन एक और चीज़ हमने यहाँ पे ऑब्जर्व करी थी कि हमारे मैग्नेट के जो दो पोल्स होते हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, इन दोनों पोल्स पर बहुत ज़्यादा आयरन फाइलिंग्स एक्यूमुलेटेड थी। पैटर्न जो बना था वो अलग था, लेकिन हमने ये भी चीज़ नोटिस करी कि हमारे मैग्नेट का जो नॉर्थ और साउथ पोल है, इस नॉर्थ और साउथ पोल के ऊपर बहुत ज़्यादा आयरन फाइलिंग्स क्या थी, एक्यूमुलेटेड थी। इसका मतलब क्या है, जहां पे आयरन फाइलिंग्स का एक्यूमुलेशन ज़्यादा है, इसका मतलब क्या कि वहां पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी है, ज़्यादा है। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बताती क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमको मैग्नेटिक फील्ड तो बताती हैं। तो जिस पॉइंट में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज़्यादा है, इसका मतलब क्या कि वहां पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कैसी है, स्ट्रॉन्ग है।
है ना। हमको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस देखनी थी कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी दिखती हैं, इसीलिए तो हमने ये एक्सपेरिमेंट किया था कि हमने जो है आ, एक बार मैग्नेट लिया था, उसके ऊपर प्लास्टिक का कवर रख के उसके ऊपर आयरन का पाउडर छिड़का था। आयरन की जो फाइलिंग्स हैं वो अजीब से पैटर्न में जाकर के एक्यूमुलेट हो गई थी अराउंड the bar magnet. तो हमको समझ में आया कि भैया ये जो आयरन फाइलिंग्स ने जो you know pattern बनाया है, इसी पैटर्न को हम क्या कहते हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या बता रही थी? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमको हमारे बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बता रही थी। हमने दूसरी चीज़ ये ऑब्जर्व करी कि बार मैग्नेट का जो पोल्स होते हैं नॉर्थ और साउथ पोल, वहाँ पे आयरन फाइलिंग्स ज़्यादा एक्यूमुलेटेड हैं, बहुत जमी हुई हैं नॉर्थ और साउथ पोल पे। तो जहाँ पे आयरन फाइलिंग ज़्यादा है इसका मतलब क्या, वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज़्यादा हैं। और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करती है, मैग्नेटिक फील्ड को। तो जहाँ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ज़्यादा होंगी इसका मतलब समझ लो वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कैसी है, स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की, कि ये पोल्स की तरफ क्राउडेड होती है। क्यों क्राउडेड होती है? क्योंकि पोल्स पे हम बोलते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड कैसी होती है, स्ट्रॉन्ग होती है। इसके अलावा अगर आप बार मैग्नेट के ऊपर या नीचे जाओगे, यानी कि पोल्स को छोड़ के कहीं और जाओगे, तो वहाँ पे आपको मैग्नेटिक फील्ड कैसी मिलेगी, वीक मिलेगी, यानी कि मतलब इतनी स्ट्रॉन्ग आपको नहीं मिलेगी, जिसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है वो कैसी होती है, आपस में थोड़ी सी दूर दूर होती हैं। तो पोल्स पे क्योंकि मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, तो वहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है वो जमी होती हैं, या बोल सकते हो कि क्राउडेड होती हैं, यानी कि एक दूसरे के बहुत पास पास होती हैं, चिपक के रहती हैं। और जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कम होगी, स्ट्रेंथ वीक होगी, तो वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपस में दूर दूर हो जाएंगी। कहाँ दूर दूर हो जाएंगी? तो मैग्नेट के ऊपर और नीचे। ठीक है, चलो फिर इसके बाद में field lines never intersect with each other. If they do, that would mean that there are two directions of the magnetic field at the point of intersection, which is impossible. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी भी आपस में इंटरैक्ट नहीं करती हैं। ठीक है, सॉरी, uh, आपस में इंटरसेक्शन नहीं होता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का। कैसे? तो देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है, एक बार मैग्नेट है, ये है उसका नॉर्थ पोल और ये है क्या उसका, सॉरी ये है साउथ पोल और ये है क्या इसका एक नॉर्थ पोल। ठीक है, अब हुआ क्या, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो बाहर निकल रही हैं, कहाँ से कहाँ जा रही हैं भाई, मैग्नेट के बाहर तो वो नॉर्थ से साउथ पोल ही जाती हैं। तो ये आ गई क्या, एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन। चलो हम एक दूसरी वाली मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी बना देते हैं। आ, अभी हम बना रहे हैं रेड कलर से। ठीक है, तो ये हमने बना दी रेड कलर से एक और मैग्नेटिक फील्ड लाइन। ठीक है, अब अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे अपनी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करना है, कहाँ पता करना है, on the magnetic field line.
ये क्या बनाई है मैंने, रेड और ब्लू कलर की, ये दोनों मैंने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनाई हैं। अब अभी मैं आपसे चाह रही हूँ कि मुझे अपनी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता करनी है। कहाँ पता करनी है? मैग्नेटिक फील्ड लाइन के ऊपर। तो सपोज यहाँ पे क्या है, पॉइंट ए है, ठीक है, इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या है तो मैं कैसे पता करूंगी? इस पॉइंट ए के के अबाउट में क्या करूंगी, एक टेंजेंट ड्रॉ कर दूंगी। तो जो टेंजेंट का डायरेक्शन होगा वही पॉइंट ए पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन होगा। सिमिलरली अगर मुझे पॉइंट बी पे, ठीक है, पॉइंट बी पे मुझे क्या करना है, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करना है, तो मैं क्या करूंगी, इस पॉइंट बी पे एक टेंजेंट ड्रॉ कर दूंगी। ये लो, ये कर दिया मैंने एक टेंजेंट ड्रॉ। तो ये टेंजेंट का जो डायरेक्शन है वही डायरेक्शन क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन होगा। कहाँ? At point B. ये पॉइंट बी कहाँ है? तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन पर है। अब एक काम करते हैं, बात क्या थी, बात तो ये है ना कि हमारी जो फील्ड लाइंस है वो आपस में कभी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। तो एक काम करते हैं, इंटरसेक्ट कराकर देख ही लेते हैं ना। तो अगेन हम क्या करेंगे, एक बार मैग्नेट बनाएंगे, ये हुआ उसका साउथ पोल, ये हुआ उसका north pole. Magnetic field line गई एक ये वाली कहाँ से कहाँ निकली है, मैग्नेट के बाहर नॉर्थ से साउथ पोल निकली है। और यहाँ पे हम बना देते हैं एक दूसरी फील्ड लाइन जो कि क्या कर रही है, पहली वाली फील्ड लाइन को एट पॉइंट ओ, ठीक है, एट पॉइंट ओ क्या कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है। तो एक बार मैग्नेट है, इस बार मैग्नेट से निकल रही है दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और दोनों ही आपस में इंटरसेक्ट कर रही हैं कहाँ, पॉइंट ओ पे। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई पॉइंट ओ पे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या है, तो आप कैसे बनाओगे भाई? यहाँ पे तो क्या आप अभी भी दो डायरेक्शन देने वाले हो? भाई मैग्नेटिक फील्ड लाइन पर किसी भी पॉइंट पे अगर मुझे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करना है तो मैं क्या करती थी, एक टेंजेंट ड्रॉ कर देती थी, है ना। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे दो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं लेकिन दोनों आपस में पॉइंट ओ पे क्या कर रही हैं, इंटरसेक्ट कर रही हैं। तो इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे अगर मैं आपको बोलूं कि ज़रा मुझे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बता करके, you know, draw करके दिखाओ, तो आप कैसे दिखाओगे, कितने टेंजेंट ड्रॉ करोगे भाई, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो यही तो प्रॉपर्टी हमसे बोल रही है, एग्जैक्टली ये एनसीईआरटी की लाइन है कि भाई at the point of intersection ना मैग्नेटिक फील्ड की कितनी डायरेक्शंस हो जाती हैं, दो डायरेक्शंस हो जाती हैं, और मैग्नेटिक फील्ड की कभी दो डायरेक्शंस नहीं हो सकती है, which is not possible at a given point. एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की दो डायरेक्शंस नहीं हो सकती हैं, और जहाँ पे दोनों मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इंटरसेक्ट कर रही है ना, उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे अगर आप मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन निकालना चाहोगे तो बेसिकली आपको दो डायरेक्शंस मिल रही हैं। क्यों? क्योंकि आप में यहाँ पे आपको दो टेंजेंट्स दिखाई दे रहे हैं। दो टेंजेंट्स का मतलब क्या है, दो डायरेक्शन। तो क्या मैग्नेटिक फील्ड की एक पॉइंट पे दो डायरेक्शंस हो सकती हैं? कभी नहीं हो सकती हैं। इसीलिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं।
ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं। एग्जाम में एज it is question आ जाता है कि भाई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो हैं, आ, उनकी एग्जैक्टली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती हैं और उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। तो आपको बताना पड़ेगा कि भाई हर एक मैग्नेट का क्या होता है, अपना एक इलाका होता है और उसी इलाके में, उसी रीजन में, उसी एरिया में वो अपना मैग्नेटिक फोर्स एग्जर्ट करता है, चाहे वो अट्रैक्टिव हो चाहे फिर वो रिपल्सिव हो। ठीक है, और उसी रीजन को हम क्या कहते हैं, मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली किसी भी मैग्नेट की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हमको दिखाई नहीं देती है, लेकिन हमें पता तो करना पड़ेगा ना कि एक मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड एग्जैक्टली दिखती कैसे है। तो इसके लिए हमने एक और कंसेप्ट निकाला और वो कंसेप्ट था मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती हैं, बेसिकली इमेजिनरी लाइंस होती हैं जो कि मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करती हैं। कैसी दिखती हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, तो इसके लिए हमारे पास एक बार मैग्नेट था। उस बार मैग्नेट को हमने कहाँ रखा, टेबल पे रखा। टेबल के ऊपर, बार मैग्नेट के ऊपर हमने एक प्लास्टिक का कवर रखा। उस प्लास्टिक के कवर के ऊपर हमने आयरन फाइलिंग्स छिड़की। जैसे ही आयरन फाइलिंग्स हमने छिड़की तो वो जो आयरन फाइलिंग्स हैं वो कुछ अजीब से पैटर्न में जाकर के अरेंज हो गई अराउंड the bar magnet. तो वो अजीब सा पैटर्न और कुछ नहीं, वो अजीब से पैटर्न क्या था, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी। वो कौन थी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी। तो हमने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को देखा कि हाँ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसी दिखती हैं, तो डेफिनेटली हमारे बार मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड कैसी होगी, कुछ ऐसी होगी। ठीक है, तो फिर इसके अपने प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं कि मैग्नेट के बाहर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो नॉर्थ से कहाँ निकलती हैं, नॉर्थ पोल से निकलती हैं और साउथ पोल में जाकर के टर्मिनेट हो जाती हैं। ये कहानी है मैग्नेट के बाहर, लेकिन मैग्नेट के अंदर क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस साउथ से कहाँ जाती हैं, नॉर्थ पोल की तरफ जाती हैं। पोल्स पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बहुत ही क्राउडेड होती है। देखो यहाँ पे कितनी सारी हैं यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं लेकिन आपस में बहुत पास पास है। देखो जगह ही नहीं दिख रही है इन लोगों के बीच में। क्यों? क्योंकि पोल्स में हम बोलते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। बेसिकली जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो किसको डिनोट करती है, किसको रिप्रेजेंट करती है, मैग्नेटिक फील्ड को। तो जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी तो वहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो भी कैसी होंगी, ज़्यादा होंगी। ज़्यादा मतलब क्या कि आपस में बहुत ही पास पास होंगी। और जहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कम है, यानी कि मैग्नेट के ऊपर और नीचे, वहाँ पे आपको क्लियरली मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बीच में क्या दिखाई दे रहा होगा, डिस्टेंस दिखाई दे रहा होगा, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपको अलग अलग दूर दूर दिखाई दे रही होंगी, है ना। चलो फिर इसके बाद में आ, हम बोलते हैं कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो हमेशा क्या बनाती हैं, एक क्लोज्ड सर्कुलर लूप्स बनाती हैं। फिर इसके बाद में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो हैं वो कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती हैं आपस में, क्योंकि at the point of intersection magnetic field के दो डायरेक्शंस हो जाएंगे जो कि पॉसिबल नहीं होता है। तो मुझे लगता है कि आपके लिए आ, इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के ऊपर। ठीक है, अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, Magnetic field due to current carrying conductors. अब हमें क्या पढ़ना है, जब एक कंडक्टर में you know current flow होता है, तो ये तो हम अभी पढ़ के आ चुके हैं कि हाँ कंडक्टर में जब करंट फ्लो होगा तो वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा, यानी कि एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी। तो किस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है वो अब हमें देखना है। तो बेसिकली हमारे पास तीन टाइप के कंडक्टर हैं, एक है हमारे पास स्ट्रेट वायर कंडक्टर, एक है हमारे पास सर्कुलर कॉइल और एक है हमारे पास सोलिनॉइड। तो तीनों ही कंडक्टर्स में जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो किस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, अब हम पढ़ेंगे हमारा ये वाला टॉपिक। ठीक है, सबसे पहले तो हम बात करेंगे एक स्ट्रेट वायर कंडक्टर की, है ना। तीन टाइप के कंडक्टर हैं, स्ट्रेट वायर कंडक्टर है, सर्कुलर लूप है और एक सोलेनॉइड है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक स्ट्रेट वायर कंडक्टर की कि भाई जब एक स्ट्रेट वायर कंडक्टर में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो मैग्नेटिक फील्ड कैसी प्रोड्यूस होती है, और इस चीज़ को भी हम समझते हैं एक सिमुलेशन। अब हम आ चुके हैं अपने इस सिमुलेशन पे। इस सिमुलेशन के थ्रू हम समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे एक स्ट्रेट वायर कंडक्टर के थ्रू जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो किस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। तो अभी आपको एक ग्रीन कलर का एक स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर दिखाई दे रहा होगा। बेसिकली ये एक कंडक्टर है, है ना, और इस कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो सकता है। हो सकता है क्यों बोला, क्योंकि अभी के लिए इस कंडक्टर में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं हो रहा है। ऑब्वियस सी बात है, हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट से एक चीज़ तो ये क्लियर हो चुकी है कि you know जब तक किसी कंडक्टर के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं होगा तब तक वो कंडक्टर एक मैग्नेट की तरह बिहेव नहीं करेगा। अगर वो मैग्नेट नहीं है इसका मतलब क्या, उसका अपना कोई इलाका नहीं है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड नहीं है। मैग्नेटिक फील्ड नहीं है इसका मतलब क्या कि कोई मैग्नेटिक इफेक्ट भी नहीं होगा, है ना। तो अगर मैं बोल रही हूँ कि हमारे पास कंडक्टर है लेकिन इस कंडक्टर में अभी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या कि ये जो कंडक्टर है वो अभी मैग्नेट नहीं बना है। और अगर मैग्नेट नहीं बना है इसका मतलब कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं है। मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तो मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने वाली जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है वो भी नहीं है। तो इसीलिए आपको इस कंडक्टर के you know आसपास कोई भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दिखाई नहीं दे रही हैं। क्यों नहीं दे रही हैं? क्योंकि अभी ये मैग्नेट बना ही नहीं है। मैग्नेट क्यों नहीं बना? क्योंकि अभी इसमें करंट फ्लो हो ही नहीं रहा है। एक काम करते हैं, अब इस कंडक्टर के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट हम फ्लो करवा ही देते हैं। ठीक है, थोड़ा सा हम अपने इलेक्ट्रिक कंडक्टर को ठीक से बना लेंगे। ये रहा हमारा कंडक्टर। ठीक है, अब हुआ क्या, इसमें हमने इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवाना शुरू किया। ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कैसा हो रहा है? इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है वायर में नीचे से ऊपर की तरफ। ठीक है, करंट कहाँ जा रहा है? नीचे से ऊपर की तरफ करंट जा रहा है। करंट का डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है क्योंकि हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट से हमने कंक्लूजन यही पढ़ा था कि जो मैग्नीट्यूड होता है करंट का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मैग्नेटिक फील्ड के मैग्नीट्यूड से, जो डायरेक्शन होता है करंट का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन से। तो डायरेक्शन भी इसीलिए मैं आपको you know बताती जा रही हूँ कि अभी करंट का डायरेक्शन क्या चल रहा है। तो देखो नीचे से ऊपर की तरफ हमारे इस वायर में, इस कंडक्टर में करंट फ्लो हो रहा है। जैसे ही करंट फ्लो होना you know start हो गया हमारे कंडक्टर में, तो अब हमारा कंडक्टर क्या बन गया, एक मैग्नेट बन गया। मैग्नेट की क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड होती है। क्या हमको मैग्नेटिक फील्ड दिखाई देती है? नहीं दिखाई देती। क्या दिखाई देता है?
मैग्नेटिक फील्ड के रिप्रेजेंटेशंस यानी कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी क्या दिखाई दे रही होंगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दिखाई दे रही होंगी। ज़रा मुझे आप इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का स्ट्रक्चर uh, समझाइए, पैटर्न समझाइए कि किस तरीके से uh, किस पैटर्न में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनी है around a straight conducting wire. तो आप बोलोगे कि मैम यहाँ पे तो हमको मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि एक के अंदर एक, एक के अंदर एक यहाँ पे आपको सर्कल्स दिखाई दे रहे होंगे। ये सर्कल्स किसके हैं? तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के हैं। तो जैसी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं समझ लो वैसी ही क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमारे स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर के you know about कैसी हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में अरेंज है। तो डेफिनेटली हमारे पास जो स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर है उसकी मैग्नेटिक फील्ड कैसी होती है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में ही प्रेजेंट होती है, ठीक है। और इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के सेंटर में बीच में क्या प्रेजेंट होता है, आपका कंडक्टर प्रेजेंट होता है। ऑब्वियस सी बात है, ऐसा थोड़ी ना होगा कि वायर वहां पड़ा है और उस कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कहीं और बनी हुई है, है ना, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहीं और बनी हुई है। नहीं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की जो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स होते हैं उन्हीं सर्कल्स के सेंटर में क्या प्रेजेंट होता है, आपका एक स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर या कंडक्टर प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो देखो ज़रा किस तरीके से, अच्छा अगर ये बेसिकली सपोज हमारे पास ये जो वायर है ना, इस वायर के इस पॉइंट पे किस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस हो रही हैं अभी हम वो देख रहे हैं। तो यहाँ से तो हमें देख के कुछ समझ में नहीं आ रहा है ना। देखो जैसे ये वायर है और इस वायर के इस पॉइंट के अबाउट क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस हो रही हैं, तो ये कुछ इस तरीके की होती हैं। तो ऐसे देखने पे तो हमें समझ में नहीं आ रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी दिखती हैं। तो हमने क्या किया, थोड़ा सा अपने वायर को ऊपर से देखा है। अभी तक हम अपने वायर को सीधे सीधे देख रहे थे आमने सामने से, अब हम क्या कर रहे हैं, वायर को कुछ इस तरीके से ऊपर से देख रहे हैं। तो जब हम ऊपर से देखेंगे तो तब जाकर के हमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का एग्जैक्ट पैटर्न समझ में आएगा कि हाँ भाई ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। अब एक काम करते हैं, जैसा कि हमने हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड में पढ़ा है कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो या जो करंट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाती है किसके, मैग्नेटिक फील्ड के, ठीक है। एक काम करते हैं, क्यों ना हम करंट को चेंज करके देखें। भाई जो हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने बात कही है हमसे उसका कोई ना कोई प्रूफ भी तो होना चाहिए ना। तो एक काम करते हैं, करंट को हम चेंज करके देखते हैं, ठीक है। अभी 12 एम्पियर करंट है तो क्यों ना इसको हम 6 कर दें, जस्ट हाफ कर दें। तो जैसे ही हमने you know current को हाफ किया, कम करा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड भी क्या हो गई है, कम हो गई है, है ना। जब देखो ना करंट अपना ज़्यादा था, कितना था, 12, कितना था, 12 था, तो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी वो कैसी थी, काफ़ी ज़्यादा थी।
जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस मतलब समझ लो उतनी ही स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड। लेकिन जैसे ही हमने करंट को हाफ कर दिया, छः कर दिया, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कितनी हो गई, कम हो गई। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के कम होने का मतलब क्या है, मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कम हो गई, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड क्या हो गई, वीक हो गई। तो जब हम करंट कम करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड कम हो जाएगी। एक काम करते हैं, करंट को हम बहुत बढ़ा देते हैं, 19 कर दिया हमने, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड कितनी सारी हो गई है ना। फील्ड लाइंस यहाँ पे आपको कितनी सारी दिखाई दे रही हैं। जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस समझ लो उतनी ही स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड। तो हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड के का जो you know experiment से हमने कंक्लूजन जो निकाला था, तो एक कंक्लूजन तो यहाँ पे हमने प्रूव होता हुआ देख लिया कि अगर हमने you know current बढ़ाया है तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ जाएगा, और अगर हमने करंट को कम किया है, जब हमने करंट को 19 एम्पियर रखा है तो देखो मैग्नेटिक फील्ड कितनी स्ट्रॉन्ग है, कितनी सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमको दिखाई दे रही हैं। और अगर हमने करंट को बहुत कम कर दिया, सपोज 2 एम्पियर कर दिया, तो देखो ज़रा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस गिन के 3 रह गई हैं, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कम हो गई है, कम हो गई है मैग्नेटिक फील्ड। अब एक काम करते हैं, ये तो बात हुई किसकी, करंट के मैग्नीट्यूड की, मैग्नेटिक फील्ड के मैग्नीट्यूड की, उसकी स्ट्रेंथ की। अब एक काम करते हैं, हम करंट के डायरेक्शन को भी चेंज करते हैं, क्योंकि हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट से हमने दो कंक्लूजन निकाले थे, है ना। पहला कंक्लूजन तो हमने यहाँ पे प्रूव कर लिया। अब हम बात करते हैं दूसरे कंक्लूजन की कि अगर हमने करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज किया है तो क्या मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड पे कोई असर पड़ता है। तो देखो अभी हमारे करंट का डायरेक्शन क्या है, कंडक्टर में नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बन रही हैं वो बेसिकली कैसे जा रही हैं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रही हैं। कैसे जा रही हैं, एंटी क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज में कभी कंफ्यूज मत होना। जिस डायरेक्शन में आपकी घड़ी की जो सुइयाँ होती हैं वो घूमती हैं, है ना, 1 से 2 बजते हैं, 2 से 3, 3 से 4, तो जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुइयाँ घूमती हैं उसे हम कहते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन। और अगर आपने उस डायरेक्शन को उल्टा कर दिया तो वो बन जाता है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ठीक है। तो ये अभी आपको यहाँ पे जो जब करंट you know कहाँ से कहाँ जा रहा है, कंडक्टर में नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस देखो कैसी बन रही हैं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बन रही हैं, है ना, उल्टे डायरेक्शन में जा रही है। लेकिन एक काम करें हम, अगर हम आ, करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज कर दें, यानी कि अभी तो करंट नीचे से ऊपर जा रहा था, अब अगर हम ऊपर से नीचे कर दें तो क्या होगा, जैसे ही हमने करंट के फ्लो का डायरेक्शन बदला, देखो जरा मैग्नेटिक फील्ड ने भी अपना डायरेक्शन क्या कर लिया है, चेंज कर लिया है। अब जो फील्ड लाइंस है वो कहाँ से कहाँ जा रही हैं, अब वो जा रही हैं देखो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। सिमुलेशन से यही फ़ायदा होता है कि बहुत सारी चीज़ें अपने आप हमारे दिमाग के अंदर घुस जाती हैं, ज़्यादा you know दिमाग पे ज़्यादा जोर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
तो देखो ना यहाँ पे जैसे ही करंट को हमने, जब करंट नीचे से ऊपर जा रहा था तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी थी, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बनी हुई थी, है ना। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कहाँ से कहाँ जा रही थी, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यानी कि उस समय हमारे इस कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड कैसी थी, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में थी। लेकिन जैसे ही हमने करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज किया, ऊपर से नीचे करंट को भेजा, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी हो गई, देखो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाने लगी, यानी कि अब मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या हो गया, चेंज हो गया। कैसा हो गया, क्लॉकवाइज हो गया। तो दोनों कंक्लूजन्स हमने यहाँ पे जो है ना प्रूव कर लिए। अगर करंट का मैग्नीट्यूड हमने कम किया है तो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर हमने करंट का मैग्नीट्यूड बढ़ा दिया है तो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अगर हमने करंट के फ्लो का डायरेक्शन क्या करा है, चेंज किया है, तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी क्या हो जाएगा भाई, चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो I hope ये सिमुलेशन सभी को समझ में आया होगा और किस तरीके से हैंस क्रिस्टियन और ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट के दोनों कंक्लूजन्स को हम प्रूव कर सकते हैं वो भी हमने देख लिया। अब हम आ जाते हैं जल्दी से अपनी स्लाइड। अब सिमुलेशन हमने देख लिया है, अब जो भी थ्योरी दी गई है उसको हम फटाफट से रीड कर लेते हैं। The magnetic field lines around a current carrying straight conductor are concentric circles whose centers lie on the wire, है ना। एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड किस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रेजेंट होती हैं, तो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में प्रेजेंट होती हैं। अब जो मैग्नीट्यूड है मैग्नेटिक फील्ड बी का produced by a straight current carrying conductor at a given point is directly proportional to the current passing through the wire. अगर आई अमाउंट का करंट फ्लो हो रहा है कंडक्टर में तो जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई है उस कंडक्टर में वो किसके प्रोपोर्शनल हो जाती है, करंट के। If current is increased the magnetic field produce is stronger and vice versa. अभी अभी देखा था कि ज़्यादा करंट बढ़ाया, करंट का मैग्नीट्यूड हमने जब बढ़ा दिया तो जो मैग्नेटिक फील्ड थी वो और स्ट्रांग हो गई। कैसे स्ट्रांग हो गई, क्योंकि वहाँ पे हमने देखा था कि ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आ गई थी। जैसे ही हमने करंट को बढ़ाया था, 12 एम्पियर किया था, तो ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आ गई थी, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग हो गई थी। जैसे ही हमने करंट को कम किया 6 एम्पियर, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या हो गई, कम हो गई, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड क्या हो गई, आप बोल सकते हो कि वीक हो गई। ठीक है, और डायरेक्शन भी हमने देख लिया। अब जब डायरेक्शन की बारी आती है कि किस तरीके से आ, हमारे पास जब एक करंट कैरिंग कंडक्टर होता है, एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर होता है, तो उसमें हम कैसे मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करें, तो तब आ जाता है एक रूल जिसको हम कहते हैं Maxwell right hand thumb rule. क्या बोलता है ये right hand thumb rule? Basically जो थंब है ना वो क्या बताता है, वो हमें बताता है करंट के फ्लो का डायरेक्शन। ठीक है, Maxwell's right hand thumb rule हमें क्या बताएगा, बेसिकली uh, इसमें हमको अपना राइट हैंड यूज़ करना होता है, लेफ्ट मत करना है ना, राइट वाला करना। तो राइट हैंड थंब रूल में हम क्या करते हैं कि जो राइट हैंड का जो थंब होता है वो बेसिकली हमें बताता है कि करंट के फ्लो का डायरेक्शन क्या है। जैसे इनिशियली हमने जो अभी सिमुलेशन देखा था उसमें जो करंट है वो वायर में, कंडक्टर में नीचे से ऊपर की तरफ फ्लो हो रहा था। तो उस समय हम अपने थंब को कहाँ रखेंगे, कुछ ऐसे रखेंगे। थंब क्या बताएगा, करंट कहाँ जा रहा है, नीचे से ऊपर जा रहा है। और जब हमने करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज कर दिया था तो चेंज करने पर क्या हुआ था, करंट कंडक्टर में ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा था। तो उस समय हम अपना थंब कैसे रखेंगे, ऐसे रखेंगे। तो जब थंब ऊपर है इसका मतलब क्या, करंट कैसे जा रहा है एक स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर में नीचे से ऊपर की तरफ। और जब हम अपने थंब को ऐसे रखेंगे इसका मतलब क्या, करंट कैसे मूव हो रहा है हमारे स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर में, ऊपर से नीचे की तरफ हो रहा है। ठीक है, ये तो बात हुई थंब की। बाकी फिंगर्स का क्या करें, बाकी फिंगर्स को हमको क्या करना है, कर्ल करना है, यानी कि मोड़ना है। और जहां हमारी फिंगर्स कर्ल हुई मतलब समझ लो वो क्या है, वो है मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन। मैंने आपको बोला ना कि जैसे ही कंडक्टर में you know current flow होता है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन यही आता है कि आखिर अब हम इस कंडक्टर में जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई है उसके डायरेक्शन को हम कैसे पता करें। तो डायरेक्शन को पता करने के लिए हमारे पास आता है Maxwell's right hand thumb rule. Thumb हमें बताता है करंट के फ्लो का डायरेक्शन, और जिस डायरेक्शन में हमारी फिंगर्स कर्ल होती हैं वो डायरेक्शन हमें क्या बताता है, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताता है। ठीक है, it states that if you hold the current carrying straight wire in the grip of your right hand in such a way that the stretched thumb points in the direction of a current, then the direction of the curl of the fingers will give the direction of the magnetic field. This rule is also called Maxwell's corkscrew rule. इसको हम मैक्सवेल का कॉर्कस्क्रू रूल भी कहते हैं। ठीक है, चलो अब जरा हम देख ही लेते हैं कि किस तरीके से इस रूल से हम मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता कर सकते हैं। तो देखो, इनिशियली जो हमारे पास वायर था उसमें करंट कहाँ से कहाँ जा रहा था, नीचे से ऊपर की तरफ। तो ऑब्वियस सी बात है हम अपने थंब को कहाँ रखेंगे, थंब को हम रखेंगे ऊपर की तरफ। ठीक है, थंब को हमने प्लेस कर दिया। अब हम क्या करेंगे, अपनी फिंगर्स को कर्ल करेंगे। जैसे ही हमने फिंगर्स को कर्ल किया तो हमने देखा कि हमारी फिंगर्स कर्ल कैसे हो रही हैं। भाई ये तो जो है ना एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन बन रहा है। मैंने आपको बताया है ना क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है, जिस डायरेक्शन में आपकी घड़ी की सुइयां घूमती हैं उसे हम कहते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन। और जिस डायरेक्शन के बेसिकली क्लॉकवाइज डायरेक्शन का उल्टा कर दो तो क्या बन जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो जब करंट कंडक्टर में नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा था तो मैंने अपने थंब को प्लेस किया और फिंगर्स को कर्ल किया। जब फिंगर्स को कर्ल किया तो मैंने ये ऑब्जर्व किया कि भाई जो फिंगर्स है ना वो तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कर्ल हो रही हैं। इसका मतलब क्या, जब करंट कंडक्टर में नीचे से ऊपर की तरफ जाता है तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज। और जैसे ही मैं करंट की फ्लो का डायरेक्शन चेंज कर दूं, यानी कि अब करंट जो है कंडक्टर में ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है, तो मुझे अपने थंब को ऊपर नहीं ऐसे रखना पड़ेगा, नीचे रखना पड़ेगा। नीचे रख के जैसे ही मैंने अपनी फिंगर्स को क्या किया, कर्ल किया, तो मैंने ये ऑब्जर्व किया, देखो इधर पे मेरी फिंगर्स कैसे कर्ल हो रही हैं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुइयां घूमती हैं उसी डायरेक्शन में मेरी फिंगर्स क्या हो रही हैं, कर्ल हो रही हैं। इसका मतलब क्या कि जब स्ट्रेट कंडक्टर में, स्ट्रेट वायर कंडक्टर में करंट ऊपर से नीचे की तरफ जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन है वो कैसा हो जाएगा, क्लॉकवाइज हो जाएगा। ठीक है, वो कैसा हो जाएगा, क्लॉकवाइज। तो Maxwell's right hand thumb rule से हम एक कंडक्टर के थ्रू जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो किस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करते हैं वो हमें सिखाता है। तो जब करंट ऊपर से नीचे जा रहा है, सॉरी नीचे से ऊपर जा रहा है, तो करंट का डायरेक्शन कैसा होगा, एंटी क्लॉकवाइज। जब करंट कंडक्टर में ऊपर से नीचे जा रहा है, नीचे से ऊपर जाएगा तो एंटी क्लॉकवाइज, ऊपर से जब नीचे जाएगा तो हम बोलते हैं कि कैसा हो जाएगा, वो क्लॉकवाइज हो जाएगा। ठीक है, और हाँ हाथों में कंफ्यूज मत होना, बेसिकली आपको राइट हैंड अपना यूज़ करना है। ठीक है, तो ये तो बात हुई किसकी, पहले टाइप के कंडक्टर की। अब हम कंडक्टर का शेप थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। चेंज करके हम क्या ले आते हैं, magnetic field due to a current, due to current through a circular loop. अब हमारे पास एक स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर नहीं है, अब हमारे पास क्या है, एक सर्कुलर लूप है। सर्कुलर लूप का मतलब क्या है, देखो आपके पास जो पहले वायर था ना, उसी को आप घुमा दो, जब वो घूमेगा तो क्या बन जाएगा, एक कॉइल बन जाएगी, है ना, एक छल्ला बन जाएगा। तो एक सर्कुलर कॉइल के अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड है, बेसिकली जब एक सर्कुलर कॉइल में करंट फ्लो होता है तो उसके अराउंड किस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, अब वो हमें चीज़ समझनी है। ठीक है, तो इस आ, अब जो कि हम ये चैप्टर ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। देखो बात ये है ना कि जब हम बात करते हैं रिवीजन की, तो रिवीजन में हम हर एक टॉपिक को बहुत डिटेल में नहीं पढ़ सकते हैं। अब जो बच्चे ऑलरेडी ये चैप्टर पढ़ चुके हैं तो अभी जो भी रिवीजन सेशन में, इस सेशन में मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, समझा रही हूँ, वो आपको समझ में आ रही होगी। और जो ये बच्चे पहली बार you know ये चैप्टर पढ़ रहे हैं और सीधे रिवीजन का वीडियो देख रहे हैं, ये वाला सेशन देख रहे हैं, तो उनको शायद ये बातें समझ में ना आए। ठीक है, तो उन बच्चों के लिए मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप जाकर के पहले हमारी प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए। प्लेलिस्ट में आपको सभी टॉपिक्स बहुत ही डिटेल में मिल जाएंगे, हर एक टॉपिक को मैंने बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया है। ठीक है, तो रिविजन पॉइंट ऑफ व्यू से फिर से मैं आपसे कह दे रही हूँ कि बार बार हम उन टॉपिक्स को you know detail में नहीं जा सकते हैं। तो अभी के लिए क्या बताया मैंने आपको कि हमारे पास एक पहले एक स्ट्रेट वायर था, उसी को मैंने घुमा करके क्या बना दिया है, एक सर्कुलर कॉइल बना दी है। अब उस सर्कुलर कॉइल के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड हमें देखना है कि किस तरीके की प्रोड्यूस होती है। तो हम सबको पता है कि एक सर्कुलर कॉइल में जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में ही मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। At every point on a current carrying circular loop, the magnetic field is in the form of concentric circles around it. अब आप बोलोगे कि मैम फिर शेप बदलने का फ़ायदा क्या हुआ? जब हमने अभी स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर पढ़ा था उसमें भी हमने देखा था कि उस स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर के अबाउट कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही थी, और यहाँ पे जब हमने शेप चेंज कर दिया है, सर्कुलर लूप बना दिया है, तो सर्कुलर लूप में भी हम बोलते हैं कि हर एक पॉइंट के अबाउट जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है वो कैसी हो रही है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में प्रोड्यूस हो रही है। तो फिर आखिर शेप को चेंज करने का फ़ायदा क्या हुआ? देखो बात यह है कि जो मैंने आपको बोला ना कि आपके पास जो स्ट्रेट वायर है उसी को आप क्या करो, थोड़ा सा घुमा दो, उसको आप क्या कर दो, कॉइल बना दो, है ना। तो जब कॉइल बना दोगे तो वो बेसिकली कॉइल बनी किसकी थी, बनी है वो एक स्ट्रेट वायर के थ्रू, है ना। तो होता क्या है, जैसे कि यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि ये क्या है, हमारे पास एक सर्कुलर कॉइल है और इस सर्कुलर कॉइल के हर एक पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी वो कैसी होगी, कॉन्सेंट्रिक सर्कल में। कब? जब इस कॉइल के थ्रू क्या होगा, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगा, है ना। बिना इलेक्ट्रिक करंट के तो हमारा जो कॉइल है वो कभी मैग्नेट बनने से रहा। अगर मैग्नेट ही नहीं बनेगा तो फिर मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से आएगी, कहाँ से फील्ड लाइंस बनेंगी, है ना। तो जब करंट फ्लो होगा तभी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे। तो एक्चुअली होता क्या है, इस सर्कुलर लूप का हर एक पॉइंट जो है ना एक छोटा सा, बहुत ही छोटा सा स्ट्रेट वायर की तरह बिहेव करता है। जैसे कि अगर मैं आपको ड्रॉ करना चाहूँ यहाँ पे, तो जैसे कि ये क्या है, मेरे पास एक स्ट्रेट वायर है, ठीक है। अब इस स्ट्रेट वायर को मैं क्या कर रही हूँ, कॉइल करती जा रही हूँ, करती जा रही हूँ, करती जा रही हूँ, घुमाते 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 क्या बन गई है, एक सर्कुलर कॉइल बन गई है। लेकिन ये जो सर्कुलर कॉइल है ना, इसका हर एक छोटा सा पार्ट, हर एक छोटा सा जो पीस है ना, वो किसकी तरह बिहेव करता है, एक स्ट्रेट वायर की तरह बिहेव करता है, ठीक है। और स्ट्रेट वायर में हर एक पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कैसी प्रोड्यूस होती है, यानी कि जब उसमें you know straight wire के थ्रू जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो स्ट्रेट वायर में हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी प्रोड्यूस होती है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में। तो जब मैं आपसे बोल रही हूँ कि जो हमारे पास सर्कुलर लूप है, उस सर्कुलर लूप का या कॉइल का हर एक पार्ट किसकी तरह बिहेव कर रहा है, एक छोटे से स्ट्रेट कंडक्टिंग वायर की तरह बिहेव कर रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है, उस छोटे से पार्ट में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कैसी प्रोड्यूस होगी, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में ही प्रोड्यूस होगी। I hope इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होगा। मैंने आपको समझाया ना कि आ, कई बार बच्चों का ये डाउट होता है कि मैम, जैसे कि आपने बोला था कि हमारे पास हमें class 10th में तीन टाइप के कंडक्टर्स, तीन शेप के कंडक्टर्स पढ़ने हैं। एक हो गया स्ट्रेट वायर, एक हो गया सर्कुलर लूप और एक हो गया हमारे पास सोलेनॉइड। तीनों ही कंडक्टर्स में कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है हमें ये सीखना है। लेकिन यहाँ पे तो सर्कुलर लूप और स्ट्रेट वायर में एक ही तरीके की मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में, तो ये कैसे पॉसिबल है? पॉसिबल बस इतनी छोटी सी बात से है कि हमारी सर्कुलर लूप का, कॉइल का हर एक छोटा सा जो पार्ट है, हर एक छोटा सा जो पीस है वो किसकी तरह बिहेव करता है, एक आप बोल सकते हो कि छोटे से वायर की तरह, एक छोटे से स्ट्रेट वायर की तरह बिहेव करता है। और एक स्ट्रेट वायर के अराउंड जब उसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो कैसे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में। तो इसीलिए हर एक पॉइंट पे, किसके पॉइंट पे, तो सर्कुलर, अ, कॉइल के पॉइंट पे, हर एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड कैसी प्रोड्यूस होगी, मैग्नेटिक फील्ड हम बोलते हैं कि कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में प्रोड्यूस होगी। I hope सभी बच्चों को ये चीज़ समझ में आ रही है, ठीक है। तो at every point on a current carrying circular loop the magnetic field is in the form of concentric circles around it. As we move away from it the circles would become larger और लार्जर, ठीक है। यानी कि जैसे कि हमारे पास क्या है, उम, ये हमने क्या बनाई है, कॉइल बनाई है, ठीक है। अब इस कॉइल में जिस पॉइंट के अबाउट आप मैग्नेटिक फील्ड का प्रोडक्शन देख रहे हो, उस पॉइंट से, किस पॉइंट से, जो कि आपकी सर्कुलर कॉइल पे है, तो उस पॉइंट से जैसे जैसे आप दूर जाते जाओगे मैग्नेटिक फील्ड के जो आपको you know concentric circles दिखाई दे रहे होंगे वो क्या होते जाएँगे, बड़े बड़े होते जाएँगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं इसको थोड़ी सी you know space चाहिए मुझे एक्सप्लेन करने के लिए, सपोज यहाँ पे क्या है, यहाँ पे, अ, ये पूरी मेरी क्या है, एक सर्कुलर कॉइल है, ये क्या है, एक पूरी सर्कुलर कॉइल है, ठीक है। अब इस सर्कुलर कॉइल का मैं सिर्फ इतना सा पार्ट देख रही हूँ, ठीक है। इस पार्ट के अबाउट मैग्नेटिक फील्ड कैसी प्रोड्यूस हुई है, तो आप बोल रहे हो कि मैम कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में प्रोड्यूस हुई है, ठीक है। अब जैसे जैसे मैं इस पॉइंट से दूर जाती जाऊँगी, इस पॉइंट से दूर जाती जाऊँगी, तो जो मैग्नेटिक फील्ड जो है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का जो सर्कल है वो देखो क्या होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा। ये देखो बड़े होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं। तो जैसे ही आप अपनी सर्कुलर लूप के जिस पॉइंट के अबाउट मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का प्रोडक्शन देख रहे हो, फॉर्मेशन देख रहे हो, उस पॉइंट से आप जैसे जैसे दूर जाते जाओगे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती जाएँगी, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का जो सर्कल है वो बड़ा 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 होता जाएगा, ठीक है। और इसी बड़े होने के कारण, इसी बड़े होने के कारण हम बोलते हैं कि जैसे ही हम अपनी सर्कुलर कॉइल के सेंटर में पहुँचेंगे ना, तो सेंटर पे पहुँचने के बाद हमको लगेगा कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कैसी हो गई हैं, स्ट्रेट हो गई हैं। वैसे देखा जाए तो सर्कुलर लूप के हर एक पॉइंट के अबाउट जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कैसी होती है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में अरेंज होती हैं। लेकिन जैसे ही हम अपने सर्कुलर लूप के सेंटर में पहुँचेंगे तो हमें लगेगा कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी हो गई हैं, स्ट्रेट हो गई हैं। क्यों स्ट्रेट हो गई हैं? क्योंकि देखो ना यहाँ पे हो क्या रहा था, यहाँ पे एक पॉइंट था, इस पॉइंट के about magnetic field lines produce होती जा रही थी, है ना, होती गई होती गई। जैसे जैसे हम पॉइंट से दूर होते गए ये सर्कल्स क्या होते गए, बड़े होते गए। बड़े होते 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 जैसे ही हम सर्कुलर लूप के सेंटर में पहुँचे तो देखो ये जो फील्ड लाइन है वो हमको, अ, थोड़ी बहुत सीधी दिखाई नहीं दे रही है। ऑल्दो ये सीधी दिखाई दे रही है लेकिन ये सीधी नहीं है। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली ये किसी बड़े कॉन्सेंट्रिक सर्कल का ही क्या है, एक हिस्सा है। तो दिखाई हमें ऐसे दे रहा है कि ये सीधी हो गई है, लेकिन ये सीधी नहीं हुई है, ये एग्जैक्टली अभी कर्व्ड ही है क्योंकि ये किसी ना किसी कॉन्सेंट्रिक सर्कल का ही एक अभी बड़ा सा हिस्सा है।
ठीक है, I hope इतनी चीज सभी को समझ में आ रही होगी। चलो, As we move away from it, the circles would become larger and larger. When we reach the center of the loop, the field appears to be straight line. जबकि होती नहीं है, सिर्फ वो दिखती है ऐसी है, तो अभी भी वो एक बड़े से कॉन्सेंट्रिक सर्कल, सर्कल का ही पार्ट, ठीक है। Magnetic field lines at the center of the coil can be taken to be uniform. The strength of the magnetic field increases as we move towards the center of the coil, that is the magnetic field is maximum at its center. Coil के सेंटर पे जो मैग-, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो क्या होती है, मैक्सिमम होती है। क्यों मैक्सिमम होती है, आप खुद ही सोचो ना। इस पॉइंट के अबाउट जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कुछ इस तरीके की है, इस पॉइंट के अबाउट जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कुछ इस तरीके की है। भाई हर एक पॉइंट पे आप अपने सर्कुलर लूप में एक्स वाई जेड कोई भी पॉइंट ले लो, कोई भी पॉइंट ले लो, उसके अबाउट मैग्नेटिक फील्ड कैसी होती है, कॉन्सेंट्रिक ही होती है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में प्रेजेंट होती है। तो यहाँ भी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स, यहाँ भी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी। तो कुल मिलाकर के हुआ क्या कि इस कॉइल के सेंटर में बहुत सारी क्या आ गई हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आ गई हैं। तो जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, मैंने आपको पहले भी बोला है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस किसको रिप्रेजेंट करती हैं, मैग्नेटिक फील्ड को। तो जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, इसका मतलब क्या, उतनी ही you know strong magnetic field. Strong magnetic field होने का मतलब क्या है कि स्ट्रेंथ बढ़ गई है। तो एग्जैक्टली यही बोला गया है कि कॉइल के सेंटर में जो स्ट्रेंथ होती है मैग्नेटिक फील्ड की वो मैक्सिमम होती है। क्यों? क्योंकि ऑलमोस्ट यहाँ पे आप, आप पे आप देख रहे होंगे कि हर एक पॉइंट की जो, आ, हर एक पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बन रही हैं, वो सबसे ज़्यादा कहाँ आ रही हैं, हमारे कॉइल के सेंटर में ही आ रही हैं। तो जितने पास पास होंगी फील्ड लाइंस, जितनी ज़्यादा होंगी फील्ड लाइंस, उतनी ही स्ट्रांग होगी क्या, मैग्नेटिक फील्ड। ठीक है, I hope इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होगा। तो बेसिकली हुआ क्या था, फटाफट से मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देती हूँ। सबसे पहले हमने देखा था एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर, उसमें हम बोलते हैं कि जैसे ही हम करंट को फ्लो कराना शुरू करते हैं कंडक्टर में, स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर में, तो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो कैसी हो जाती हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्म में अरेंज हो जाती हैं। यानी कि एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर के अबाउट मैग्नेटिक फील्ड कैसी होती है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में ही होती है। अगर आप मैग्नीट्यूड बढ़ा दोगे करंट का तो मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, उसका मैग्नीट्यूड भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अगर आप करंट का डायरेक्शन चेंज कर दोगे तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। फिर इसके बाद में उसी स्ट्रेट कंडक्टर वायर को लेकर के हमने क्या किया, एक छल्ला बना दिया, यानी कि एक सर्कुलर लूप बना दिया, और इस लूप के दोनों ही एंड्स को हमने एक, अ, you know battery से करंट कनेक्ट कर दिया, जिसके कारण क्या होगा कि इस सर्कुलर लूप के में भी क्या होगा, करंट फ्लो होने लगेगा। ठीक है, अब सवाल यह है कि इस करंट कैरिंग सर्कुलर लूप के हर एक पॉइंट पे कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, तो आप बोलोगे कि मैम अगेन कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम बोलते हैं कि हमारे इस सर्कुलर लूप का हर एक छोटा सा पार्ट किसकी तरह बिहेव करता है, एक स्ट्रेट वायर की तरह बिहेव करता है, एक स्ट्रेट कंडक्टर की तरह बिहेव करता है। और एक स्ट्रेट कंडक्टर में कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में। इसीलिए हमारी सर्कुलर लूप के आप किसी भी पॉइंट पे चले जाओ, हर एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड कैसी प्रोड्यूस होगी, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में ही प्रोड्यूस होगी। ठीक है, और जैसे जैसे हम अपनी सर्कुलर कॉइल के पॉइंट से दूर जाते जाएंगे, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का जो सर्कल है वो बड़ा होता जाएगा, और जैसे जैसे हम कॉइल के नज़दीक पहुंचेंगे, सॉरी उसके हम सेंटर में पहुंचेंगे, तो सेंटर में पहुंचने के बाद हमको लगेगा कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कैसी हो गई हैं, स्ट्रेट हो गई हैं, जबकि वो स्ट्रेट नहीं हुई हैं, वो अभी भी कहीं ना कहीं एक बड़े सर्कल का क्या है, पार्ट है, ठीक है। फिर इसके बाद में मैक्सिमम जो मैग्नेटिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ है वो कहाँ होती है, सर्कुलर लूप के सेंटर में होती है। Is that clear? अब आ जाती है बारी किसकी, डायरेक्शन को पता करने की। हमने एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर में भी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता किया था, कैसे किया था, Maxwell's right hand thumb rule से किया था। अब जब बात आती है किसकी, आ, हमारी सर्कुलर लूप की, तो सर्कुलर लूप में भी हमको डायरेक्शन पता होना चाहिए, ठीक है, किसका, मैग्नेटिक फील्ड का। तो कैसे निकाल सकते हैं, देखो ईजी होता है। अब यहाँ पे मैं आपको Maxwell's right hand thumb rule भी बता देती हूँ, और एक बहुत ही आसान सा क्लॉक फेज रूल होता है जो कि हमने पहले भी पढ़ा है, उसको हम रिवाइज कर लेते हैं। ऑल्दो वो आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन अगर आप उसको अपने एग्जाम में लिख करके आओगे ना तो कोई उसको गलत नहीं बोल सकता है, क्योंकि वो एग्जैक्टली सही बात है, ठीक है। तो सपोज ये क्या है, हमारे पास कॉइल है, ठीक है। अब इस कॉइल में हम बोल रहे हैं कि अभी के लिए करंट कैसा फ्लो हो रहा है, अभी के लिए करंट हम बोल रहे हैं कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यानी कि जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुइयां मूव करती हैं उसी डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या लगा दी है, बैटरी भी लगा दी है, ये लो हमने लगा दी बैटरी, और करंट कैसे फ्लो हो रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अब अगर आप इस you know coil को ध्यान से देखोगे तो कॉइल के आधे हिस्से में जो करंट है वो कैसे जा रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, है ना। करंट के आधे हिस्से में करंट बेसिकली आप बोल सकते हो कि नीचे से ऊपर जा रहा है, क्लॉकवाइज नहीं बोल सकते हो। देखो करंट तो पूरी ही कॉइल में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है, लेकिन अगर मैं बात करूं आधे कॉइल में, तो आधे कॉइल में क्या हो रहा है, करंट नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, लेकिन जो रिमेनिंग हाफ है हमारी कॉइल का, उसमें करंट कहाँ जा रहा है, ऊपर से नीचे। तो दो अलग अलग हिस्से हो गए हमारी कॉइल के, एक हिस्से में करंट नीचे से ऊपर जा रहा है और दूसरे हिस्से में करंट कैसे जा रहा है, ऊपर से नीचे जा रहा है। तो डेफिनेटली आप बोल सकते हो कि दोनों हिस्सों में जो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा वो क्या होगा, अलग होगा, क्योंकि हमको पता है कि अगर हमने करंट का डायरेक्शन चेंज किया है तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आ, हम यहाँ पे बेसिकली राइट मैक्सवेल का जो राइट हैंड थंब रूल है उसका हम यूज़ करते हैं, ठीक है। कैसे करेंगे, तो जिस डायरेक्शन में आप बोल रहे हो कि करंट जा रहा है वहां पे आप क्या रखोगे, अपना थंब रखोगे, ठीक है। तो थंब आपने कहाँ रखा, अभी हम बात कर रहे हैं इस वाले हाफ की, ठीक है ना, एल और ये लिख दिया मैंने आर, ठीक है। तो अभी हम एल वाले हिस्से की बात कर रहे हैं, एल वाले हिस्से में करंट कहाँ जा रहा है, नीचे से ऊपर, तो हम अपने थंब को कहाँ रखेंगे, कुछ ऐसे रखेंगे। थंब को हमने ऐसे रख दिया। अब हम क्या करेंगे, अपनी फिंगर्स को कर्ल करेंगे, ठीक है। जैसे ही हमने कर्ल किया तो हमने यहाँ पे पाया कि भाई जब हम अपनी फिंगर्स को कर्ल कर रहे हैं तो हमारी जो फिंगर्स हैं वो कैसे कर्ल हो रही हैं, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कर्ल हो रही हैं, यानी कि डेफिनेटली इस एल वाले हिस्से में जो मैग्नेटिक फील्ड है आ, उसका डायरेक्शन कैसा होगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगा, है ना। कैसा होगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। आप खुद ही करके देख सकते हो ना, आ, लेकिन हाँ, अगर आपने अपना राइट हैंड यूज़ किया है तभी आपका डायरेक्शन सही आएगा। तो जिस डायरेक्शन में करंट जा रहा है यानी कि ऊपर की तरफ, वहाँ पे अपना थंब रखो और क्या करो, फिंगर्स को कर्ल करो। जैसे आप अपने फिंगर्स को कर्ल करोगे आपको समझ में आएगा कि भाई हमारा जो करंट है वो कहाँ जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। तो एल वाले हिस्से में करंट, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या है, एंटी क्लॉकवाइज। अब हम बात करते हैं आर वाले हिस्से की, ठीक है। आर वाले हिस्से में हम बोल रहे हैं कि अब करंट कहाँ जा रहा है, ऊपर से नीचे। तो अब हम अपने थंब को कहाँ रखेंगे, नीचे रखेंगे। थंब को नीचे रख करके हम क्या करेंगे, अपनी फिंगर्स को कर्ल करेंगे। जैसे ही क्या करा हमने अपने थंब को नीचे रख करके फिंगर्स को कर्ल किया, हमने ये ऑब्जर्व किया कि हमारे जो फिंगर्स है ना वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कर्ल हो रही हैं। इसका मतलब यहाँ पे आर वाले हिस्से में मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन है वो कैसा होगा, वो होगा क्लॉकवाइज, सॉरी वो कैसा होगा, वो यहाँ पे होने वाला है। लो यहाँ पे तो हमारी कॉइल ही चली गई, कोई बात नहीं, फिर से ले आते हैं, ये आ गई, ठीक है। तो इस डायरेक्शन में यानी कि आर वाले पार्ट में हमारी जो मैग्नेटिक फील्ड है उसका डायरेक्शन कैसा होने वाला है, उसका डायरेक्शन होने वाला है कुछ क्लॉकवाइज, है ना, क्योंकि करंट का डायरेक्शन कैसा है, ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे, तो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे होगा, उसका होगा क्लॉकवाइज। I hope इसमें किसी को डाउट नहीं होगा। अब एक काम करते हैं ना, अब जो कि हमारी जो कॉइल है वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव कर रही है, तो मैग्नेट का कोई नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल तो होना चाहिए। तो नॉर्थ पोल हम कैसे निकाल सकते हैं भाई, हमने मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टीज़ क्या पढ़ी हैं, मैग्नेट के बाहर से जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो कहाँ से निकलती है, नॉर्थ पोल से, और कहाँ टर्मिनेट होती हैं, साउथ पोल से। तो अगर मैं बात करूँ अपने एल वाले हिस्से की, तो एल वाले हिस्से में जो मेरी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आ रही हैं वो टर्मिनेट कहाँ हो रही हैं, वो अल्टीमेटली जा करके टर्मिनेट हो रही हैं लूप के अंदर। तो जहाँ पे जा कर के मैग्नेटिक फील्ड लाइंस टर्मिनेट होती हैं उस पोल को हम क्या कहते हैं, साउथ पोल कहते हैं। यानी कि यहाँ पे क्या है, कॉइल के अंदर क्या है, साउथ पोल है। दूसरे वाले हिस्से से भी देख सकते हैं ना, ऐसा थोड़ी ना कि केवल एल वाले हिस्से से ही हम देखेंगे, आर वाले हिस्से से भी देखो। हमने जब करंट के डायरेक्शन को चेंज किया है, चेंज नहीं किया है मतलब उसका ऑलरेडी चेंज है डायरेक्शन करंट का, तो जब हम अपनी फिंगर्स को कर्ल कर रहे हैं तो अल्टीमेटली हमारे जो फिंगर्स हैं वो कहाँ जाकर के टर्मिनेट हो रही हैं, कॉइल के अंदर। यानी कि कॉइल के अंदर क्या होगा, साउथ पोल, क्योंकि हमें पता है कि magnetic field lines north pole से निकल के साउथ पोल पे जाकर के टर्मिनेट हो जाती हैं, तो डेफिनेटली अंदर क्या होगा, साउथ पोल होगा। तो अगर अंदर साउथ पोल है तो बाहर क्या होगा भाई, नॉर्थ पोल ही तो होगा। अब एक आता है clockwise rule. Clockwise rule में हमसे ये बोला जाता है कि जब कॉइल में जो आप बोल सकते हो कि करंट के फ्लो का डायरेक्शन है, सॉरी जो करंट है वो कैसे फ्लो हो रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, तो कॉइल के अंदर अगर कॉइल में सर्कुलर not circular, clockwise direction में करंट अगर फ्लो हो रहा है तो कॉइल के अंदर का जो फेज होगा वो कौन सा होगा, साउथ फेज होगा, यानी कि वो साउथ पोल होगा। तो अभी आप देख सकते हो कि हमारे कॉइल में जो करंट है वो कैसे जा रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यानी कि according to clockwise rule clock के अंदर कौन सा फेज होगा, साउथ फेज, यानी कि क्लॉक के अंदर कौन सा पोल होगा, साउथ पोल होगा। ठीक है, और अगर हम करंट के डायरेक्शन को चेंज कर दें हमारी कॉइल में, अभी तो वो क्लॉकवाइज जा रहा था, अब अगर वो एंटी क्लॉकवाइज गया तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या होगा, हमारी जो कॉइल के अंदर का जो फेज है वो क्या हो जाएगा, नॉर्थ फेज हो जाएगा, यानी कि क्लॉक के अंदर, कॉइल के अंदर कौन सा पोल हो जाएगा, नॉर्थ पोल आ जाएगा। ठीक है, तो जब कंडक्टर में करंट जा रहा है, कॉइल में जब करंट जा रहा है कहाँ से कहाँ, क्लॉकवाइज, तो उस फेज का बेसिकली वो फेज क्या हो जाएगा, साउथ फेज हो जाएगा। और अगर एंटी क्लॉकवाइज आ रहा है तो वो फेज कौन हो जाएगा, नॉर्थ फेज हो जाएगा। ठीक है, I hope सभी कोई चीज़ समझ में आ रही होगी। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, दो तीन चीज़ें और हैं इसमें। ये चीज़ तो हमको पता है कि अगर हमने करंट का डायरेक्शन बढ़ा दिया है, अमाउंट बढ़ाया है, तो आप बोल सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, है ना। अगर आपने नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दिए कॉइल के, अभी तो हम केवल कॉइल का एक ही टर्न पढ़ रहे थे, अगर हमने इस कॉइल में दो तीन टर्न्स अगर हमने और बढ़ा दिए तो क्या होगा, कुछ नहीं, करंट इंक्रीज हो जाएगा। भाई जितने ज़्यादा टर्न्स होंगे उतने ज़्यादा टर्न्स में करंट फ्लो होगा, और जितना ज़्यादा करंट फ्लो होगा उतना ही ज़्यादा हम बोलते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होगी। तो नंबर ऑफ टर्न्स को कॉइल में इंक्रीज करने के कारण क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड भी इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि जितने ज़्यादा टर्न्स उतने ज़्यादा टर्न्स में करंट का फ्लो होना, और जितना ज़्यादा करंट फ्लो होगा हम बोलते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड भी उतनी ही ज़्यादा प्रोड्यूस होगी। ठीक है, तो ये रिलेशन है। I hope सभी कोई चीज़ समझ में आ रही होगी। अब हम अपने तीसरे टाइप के कंडक्टर पे आ जाते हैं, जो कि क्या है, एक सोलेनॉइड है। कि सोलेनॉइड में जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो किस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, और इसे हम समझते हैं एक सिमुलेशन से। अब हम देख रहे हैं एक सिमुलेशन, और इस सिमुलेशन से समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे एक सोलेनॉइड में जैसे इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो मैग्नेटिक फील्ड कैसी प्रोड्यूस होती है। तो सबसे पहले तो आपको हमारा जो सोलेनॉइड है उसका शेप समझना पड़ेगा। कैसा शेप होता है भाई, एक वायर लो और उसको आप कुछ इस तरीके से क्या कर दो, कॉइल कर दो। तो जो कॉइल्ड वायर आएगा आपके पास उसी को हम कहते हैं क्या, सोलेनॉइड। ठीक है, अब करना क्या है हमको, हमें देखना है कि कैसे इस सोलेनॉइड में जैसे ही हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कराते हैं, इलेक्ट्रिक करंट हम जैसे ही इसमें फ्लो कराएंगे तो कैसे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी। ठीक है, पहले तो इसका प्रॉपर साइज होना चाहिए। चलो, अब अभी इसमें कोई इलेक्ट्रिक करंट फ्लो नहीं हो रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगा ही नहीं तो अभी ये मैग्नेट है नहीं, तो जब मैग्नेट ही नहीं बना है तो फिर कहाँ से मैग्नेटिक फील्ड आएगी। चलो अब इसमें करंट जो है ना फ्लो हम करवा ही देते हैं, ठीक है। जैसे ही हमने करंट इसमें फ्लो करवाना शुरू किया तो आपको साफ दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बन चुकी हैं। एक काम करते हैं, हमको पता है, क्योंकि भाई अब तो हम समझ चुके हैं कि अगर हमने करंट की you know, अ, बढ़ा दिया है करंट को अगर हमने, तो मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी, स्ट्रांग हो जाएगी। जितनी स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड यानी कि उतनी ही ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो क्यों ना हम अपने करंट को बढ़ा दें। तो यहाँ पे जब हमने अपने करंट को बढ़ाया तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या हो गई हैं, इंक्रीज हो गई हैं, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड क्या हो गई है, स्ट्रांग हो गई, उसकी स्ट्रेंथ इंक्रीज हो गई है। अब यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा कि सोलेनॉइड में जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बन रही हैं वो किससे सिमिलर है। हमने जो बार मैग्नेट का केस पढ़ा है, है ना, हमने जो बार मैग्नेट का केस पढ़ा है उस बार मैग्नेट में भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कुछ इसी तरीके से बनती थी, है ना। सबसे पहले हमने बार मैग्नेट ही तो पढ़ा था। हमने जब मैग्नेटिक फील्ड का कंसेप्ट देखा था कि भाई मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है और मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए कौन होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमने सबसे पहले एक बार मैग्नेट में कैसी बनती है वही हमने सीखा था, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे आपको क्लोज्ड सर्कुलर लूप्स दिखाई दे रहे होंगे। तो सोलेनॉइड में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी बनती हैं, जिस तरीके की बार मैग्नेट में बनती है वैसी ही सोलेनॉइड में भी बनती हैं। अब अगर आपको डिटेल चाहिए है कि मैम ऐसा क्यों होता है तो बच्चों आपको जाकर के प्लेलिस्ट चेक करनी पड़ेगी, यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा सकती हूँ, ठीक है। तो सोलेनॉइड में मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी बनेंगी, जैसी बार मैग्नेट में बनती थी। समझ में आ गई सबको बात। करंट अगर हम बढ़ा देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग हो जाएगी, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस और इंक्रीज हो जाएंगी। अब एक काम करते हैं, क्यों ना हम इस कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दें। अगर हम नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देंगे तब देखते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड पे क्या इंपैक्ट पड़ता है। भाई अभी अभी जब हमने सर्कुलर लूप की कहानी पढ़ी थी तो वहाँ पे भी मैंने आपको यही चीज़ सिखाई थी कि जब हम सर्कुलर लूप्स के you know number of coils बढ़ा देते हैं, नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देते हैं, तो जितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे उतने नंबर ऑफ टर्न्स पे करंट जाएगा और जितना करंट जाएगा उतनी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, तो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग हो जाएगी। यहाँ पे हम देखते हैं कि क्या सच में जब हम अपने सोलेनॉइड में नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाते हैं कॉइल के तो क्या मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होती है या कम होती है। चलो देखते हैं। ये लो, ये हमने बढ़ा दी क्या, नंबर ऑफ टर्न्स हमारी कॉइल के, ठीक है ना। बेसिकली आपने क्या किया है, देखो कितनी सारी आप यहाँ पे कॉइल्स लेकर के आ गए हो। इसको थोड़ा सा अगर हम छोटा करें, बहुत ही छोटा हो गया, ये देखो। जब हमने क्या किया था, नंबर ऑफ टर्न्स हमारे सोलेनॉइड में कम रखी थी तो गिन चुन के कुछ ही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी।
कम मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है, इसका मतलब थोड़ी सी you know week है हमारी मैग्नेटिक फील्ड। लेकिन जैसे ही हमने नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दिए, देखो इतने सारे कर दिए, तो ज़रा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को देखो कितनी सारी हो गई। जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस समझ लो उतनी ही स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड। तो एक बात तो यहाँ पे क्लियर हो गई कि हाँ भैया, चाहे वो सोलेनॉइड हो चाहे वो सर्कुलर लूप हो, अगर हमने नंबर ऑफ टर्न्स हमारी कॉइल के बढ़ा दिए हैं तो definitely magnetic field produce, you know increase हो जाएगी। क्यों इंक्रीज होगी? क्योंकि जितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे उतने टर्न्स में करंट जाएगा, और जितना करंट जाएगा उतनी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, क्योंकि हमें पता है कि मैग्नेटिक फील्ड और करंट के बीच में क्या रिलेशन होता है। ठीक है, अब, अब क्या कर सकते हैं, अब हम करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज कर देते हैं। भाई गिन चुन के कुछ ही चेंजेस तो हम कर सकते हैं, तो जो भी कर सकते हैं सब कर लेते हैं एक साथ। इसके लिए सबसे पहले तो मैं थोड़ी सी you know coil का टर्न कम कर दूंगी ताकि हमको क्लियरली चीज़ें दिखाई दे। ठीक है, तो अभी देखो हमारा जो करंट है फिर बड़ा हो गया। हाँ देखो अभी के लिए हमारी इस you know solenoid में करंट कैसा जा रहा है, करंट जा रहा है इस एंड से तो कुछ इस तरफ। अब ये जैसे मेरा हाथ घूम रहा है ऐसे कौन घूमता है भाई, ऐसे घूमता है हमारी सुइयों का, मतलब घड़ी की सुइयां घूमती हैं। इसका मतलब क्या है, ये फिर घूम गया, चलो ठीक है ये लो। इस समय जिस डायरेक्शन में मेरा हाथ घूम रहा है ऐसे कौन घूमता है, घड़ी की सुइयां घूमती हैं। इसका मतलब क्या है कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन चल रहा है भैया। तो अभी के लिए हमारा जो करंट है वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, हमारी कॉइल में, सोलेनॉइड में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा है। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई अगर ये सोलेनॉइड है, इसमें करंट जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है, दिख ही रही है इतनी सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, तो डेफिनेटली ये क्या है, एक मैग्नेट है। और अगर ये मैग्नेट है तो ज़रूर इसका कोई नॉर्थ पोल होगा, कोई ना कोई साउथ पोल होगा। तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल हम कैसे देख सकते हैं, एक हमारा Maxwell's right hand thumb rule तो है ही, है ना, लेकिन इसके अलावा हमने एक क्लॉक फेज रूल भी देखा है। देखो जो Maxwell's right hand thumb rule है ना, उसको आप स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर और सर्कुलर लूप में आसानी से अप्लाई कर सकते हो। बस आपको ध्यान रखना है कि सर्कुलर लूप में आपके पास एक ही लूप में बेसिकली दो पार्ट हो जाते हैं। एक पार्ट में करंट का डायरेक्शन कुछ और होता है, दूसरे पार्ट में करंट का डायरेक्शन कुछ और होता है। तो उस हिसाब से आप क्या करते हो, Maxwell right hand thumb rule लगाते हो। लेकिन जब हम बात करते हैं कि इसकी सोलेनॉइड की ना, तो यहाँ पे राइट हैंड थंब रूल को लगाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए जो क्लॉक फेज रूल है ना, उसको समझाने का, उसको एक्सप्लेन करने का रीज़न यही था, क्योंकि जब हम बात करते हैं सोलेनॉइड की, तो सोलेनॉइड में हम बोलते हैं कि you know यहाँ पे हमको करंट, सॉरी जो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन होता है उसको हमें uh, पता करने के लिए हम uh, आसानी से हम क्लॉक फेज रूल लगा सकते हैं। क्लॉक फेज रूल में मैंने आपको क्या बताया था, अगर आपकी सर्कुलर कॉइल में करंट कैसा फ्लो हो रहा है, क्लॉकवाइज फ्लो हो रहा है, तो उस कॉइल के अंदर, ठीक है, कॉइल के अंदर, कॉइल के बाहर नहीं, अगर आपकी कॉइल के अंदर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है तो कॉइल के अंदर कौन सा फेज आएगा, साउथ फेज आएगा, यानी कि साउथ पोल आएगा, और कॉइल के बाहर कौन सा आएगा, नॉर्थ आएगा। तो अगर आप इस you know सिमुलेशन को ध्यान से देखो तो अभी हमारी कॉइल के अंदर करंट कैसा जा रहा है, करंट जा रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। तो जिस डायरेक्शन में, अ, करंट जा रहा है उसके हिसाब से ये वाला फेस कौन सा, कौन सा होना चाहिए, साउथ पोल होना चाहिए, है ना, साउथ फेस होना चाहिए। और दूसरा वाला जो, यानी कि, अ, जो दूसरा वाला एंड है हमारे सोलेनॉइड का, उसे क्या होना चाहिए, नॉर्थ पोल होना चाहिए। क्लॉक फेज रूल तो यही कहता है। एक काम करते हैं, ये साउथ पोल है या नहीं, या उसके बाजू वाला, उसके सामने वाला नॉर्थ पोल है या नहीं, क्यों ना हम मैग्नेटिक फील्ड लाइन से ही पूछ लें, क्योंकि हमें पता है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होती हैं वो नॉर्थ पोल से निकलती हैं और साउथ पोल पे जाकर के टर्मिनेट हो जाती हैं। तो अगर हम, अ, क्लॉक फेज रूल का कहना मान रहे हैं और उसके कहने के अकॉर्डिंग अगर हमारी कॉइल में, सोलेनॉइड में करंट कैसा जा रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा है एक तरफ से, तो डेफिनेटली वो फेस कौन सा होगा, साउथ पोल होगा, यानी कि वो, अ, पोल कौन सा हो गया, साउथ पोल हो गया। तो क्या ये वाकई में साउथ पोल है? तो जरा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस देखो कहाँ जा रही हैं, दूसरे वाले ऑपोजिट एंड से निकल कर के टर्मिनेट कहाँ हो रही हैं, टर्मिनेट हो रही हैं इस वाले एंड पे। और हमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टीज पता है कि नॉर्थ से निकल के कहाँ जाती हैं, मैग्नेट के बाहर साउथ पोल में जाती है। तो देखो उस वाले पोल से निकल कर के कहाँ जा रही हैं, दूसरे वाले पोल पे, यानी कि इस वाले पोल पे। तो जहां से आ रही हैं वो हो गया नॉर्थ, और जहां पे जा रही हैं उसे हम बोलते हैं साउथ पोल। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा, अ, you know south pole, और देखो ये क्या हो गया, नॉर्थ पोल। क्यों? क्योंकि नॉर्थ पोल से सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या आ रही हैं, बाहर आ रही हैं। ठीक है, अब ये कहानी थी किसकी, जब करंट कैसा जा रहा था, एक, अ, you know हमारी सोलेनॉइड में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा था। अब एक काम करते हैं, करंट के डायरेक्शन को हम रिवर्स कर देते हैं। तो जब हमने करंट का डायरेक्शन रिवर्स किया, फिर इसके बाद में हमने इस सोलेनॉइड को देखा, तो इस एंड में क्या हो रहा है, अब इस एंड में हमारा जो, अ, करंट है वो कैसे जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, है ना, कैसे जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो according to clock phase rule, अगर आपकी सर्कुलर कॉइल में, अ, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट फ्लो होता है, तो आपकी कॉइल के अंदर, ठीक है ना, लूप के अंदर कौन सा फेस आता है, नॉर्थ फेस आता है। तो डेफिनेटली ये क्या हो जाएगा, एक नॉर्थ फेस, यानी कि एक नॉर्थ पोल हो जाएगा। कैसे कंफर्म करें, अगेन मैग्नेटिक फील्ड लाइन से पूछते हैं। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा होगा कि जब हमारे इस एंड में कलर, अ, जो करंट है वो कैसा जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस देखो इसी एंड से क्या हो रही हैं, बाहर निकल रही हैं, और जिस एंड से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बाहर निकलती हैं उसे हम कह देते हैं नॉर्थ पोल। तो अब ये क्या हो गया, नॉर्थ पोल। इनिशियली ये साउथ पोल था, उसके सामने वाला नॉर्थ पोल था, लेकिन जैसे ही हमने करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज किया, अब ये बन गया नॉर्थ पोल और वो बन जाएगा साउथ पोल।
ठीक है, तो आई होप अब सोलेनॉइड में कैसा, अ, you know, कैसी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है ये कोई भी बच्चा नहीं भूलेगा। अब हम जल्दी से आ जाते हैं अपने स्लाइड्स के ऊपर। अब एक बार हमारी स्लाइड्स के ऊपर जो भी थ्योरी दी गई है सोलेनॉइड की, उसको हम फटाफट से रीड कर लेते हैं। The field lines around a current carrying solenoid are similar to that produced by a cylindrical bar magnet. तो जैसे कि हमने पढ़ा है कि एक टिपिकल सिलेंड्रिकल बार मैग्नेट में, अ, जैसी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस प्रोड्यूस होती हैं वैसी की वैसी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपको कहाँ देखने को मिलेंगी, करंट कैरिंग सोलेनॉइड में भी देखने को मिलेगी। This means that current carrying solenoid behaves as if it has north pole and south pole. तो भाई एक सोलेनॉइड में, करंट कैरिंग सोलेनॉइड में कैसे एक नॉर्थ पोल को, कैसे एक साउथ पोल को आप डिटरमाइन कर सकते हो थ्रू क्लॉक फेस रूल, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। The field lines inside the solenoid are parallel to each other, thus the strength of the magnetic field is the same at all the points inside a solenoid. अब मेरी मानो तो इस दोनों ही पॉइंट्स को आप क्या कर लो, स्टार मार्क कर लो। क्यों? क्योंकि कई बार बोर्ड एग्जामिनेशन में क्लियर कट ये क्वेश्चन आया है। क्वेश्चन में कोई दम नहीं होता, बस बच्चों को घुमाने के लिए, ये देखने के लिए कि बच्चे के कंसेप्ट कितने स्ट्रांग हैं, ये एक जनरल क्वेश्चन आ जाता है कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर के अंदर, है ना, ध्यान से समझिएगा कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ हर एक पॉइंट पे कैसी होती है, ज़्यादा होती है, कम होती है या कैसी होती है। तो बच्चे घूम जाते हैं कि यार करंट कैरिंग कंडक्टर, अ, मतलब कि सोलेनॉइड है तो हो सकता है कि अंदर मैग्नेटिक फील्ड थोड़ी सी you know strong हो गई हो, स्ट्रेंथ ज़्यादा हो गई हो। तो ऐसा कुछ नहीं होता है। सिमुलेशन दिखाने का मतलब यही रहता है ताकि हर एक चीज़, छोटी से छोटी चीज़, हर एक बारीक चीज़ आपके दिमाग में बैठ जाए। तो अभी अभी जो हमने सिमुलेशन देखा था, उस सिमुलेशन से हमने ये चीज़ समझी थी कि जब एक करंट कैरिंग सोलेनॉइड के अंदर, अ, बेसिकली जब एक, अ, सोलेनॉइड के अंदर हम बोलते हैं कि करंट फ्लो होता है, तो जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है तो वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हमारे सोलेनॉइड के अंदर कैसी होती हैं, एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। ठीक है, हमने अभी तक क्या पढ़ा है कि, अ, किसी एक पॉइंट पे अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी हैं, बहुत ही पास-पास हैं, तो वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ क्या हो जाती है, स्ट्रांग हो जाती है। अगर किसी एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी हैं, दूर दूर हैं, तो उस पॉइंट पे हम बोलते हैं कि magnetic field lines, basically magnetic field कैसी हो जाती है, वीक हो जाती है, उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है। लेकिन जब हम बात करते हैं एक करंट कैरिंग सोलेनॉइड की, तो उसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। पैरेलल होने का मतलब ये होता है कि हर एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कैसी है, बराबर है, यानी कि कांस्टेंट है। तो आप ये नहीं बोल सकते हो कि जैसी सोलेनॉइड के अंदर घुसे फील्ड बढ़ गई, बीच में गए तो शायद कम हो गई, फिर बाहर निकले तो फिर बढ़ गई, ऐसा नहीं होता है। करंट कैरिंग सोलेनॉइड के अंदर हर एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कैसी होती है, कांस्टेंट होती है, सेम होती है। इसीलिए एक करंट कैरिंग सोलेनॉइड के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो कैसी होती हैं, एक दूसरे के पैरेलल होती हैं।
ठीक है, कई बार ये एग्जाम में आ चुका है ये सवाल, इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है। ठीक है, अब हम आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। भाई अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया है? अभी तक हमने हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट पढ़ लिया है, ठीक है। फिर इसके बाद में हमने मैग्नेटिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बारे में पढ़ लिया है। एक स्ट्रेट वायर में, एक सर्कुलर लूप में और एक सोलेनॉइड में जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो किस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, वो हमने चीज़ सीख ली है। अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कि है force on a current carrying conductor in a magnetic field. इस टॉपिक का मतलब ये है, एक बार रीड कर ही लेते हैं, चलो। मैंने करंट कैरिंग कंडक्टर, यहाँ पे कंडक्टर भी आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या ऐड कर लीजिएगा, कंडक्टर ऐड कर लीजिएगा। तो जब एक करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है तो वो एक फोर्स एक्सपीरियंस करता है, ठीक है, except when it is placed parallel to the magnetic field, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है कि इस टॉपिक में हमसे ये बताया जा रहा है, हमको ये you know information दी जा रही है कि जब भी किसी एक करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है तो वो एक फोर्स एक्सपीरियंस करता है, ठीक है। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि इसी टॉपिक के ऊपर बेसिकली आप बोल सकते हो कि इसी टॉपिक को एज अ प्रिंसिपल यूज करके इलेक्ट्रिक मोटर जो है चलती है। तो अभी नेक्स्ट टॉपिक हमारा इस टॉपिक के बाद इलेक्ट्रिक मोटर ही होगा, है ना। और इलेक्ट्रिक मोटर का कंस्ट्रक्शन प्रिंसिपल, उसकी वर्किंग कैसी होती है वो मैं आपको बता देती हूँ, लेकिन उसके पहले आपको ये टॉपिक समझना पड़ेगा। बहुत ही ज़रा सा टॉपिक है ये कि जब भी एक करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में हम रखते हैं तो वो एक फोर्स एक्सपीरियंस करता है। कैसे एक्सपीरियंस करता है, चलो हम देख लेते हैं एक सिमुलेशन। अब इस सिमुलेशन से हम सीखेंगे कि कैसे एक करंट कैरिंग कंडक्टर को जब हम किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उस पर ऊपर कैसा you know कैसा फोर्स एक्सपीरियंस करता है वो। तो इसी स्टेट में मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि फोर्स यहाँ पे दो टाइप के होने वाले हैं, एक होगा अट्रैक्टिव और एक होगा रिपल्सिव। यानी कि दो पॉसिबिलिटीज हैं, या तो आपका जो करंट कैरिंग कंडक्टर है वो आप बोल सकते हो कि अट्रैक्ट होकर के हमारे दूसरे मैग्नेट के पास आएगा या उससे रिपल करके उससे दूर चला जाएगा, ठीक है। या तो अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा या रिपल्सिव फोर्स लगेगा, तो दो ही पॉसिबिलिटीज हैं। एक एक करके दोनों पॉसिबिलिटीज को हम देख लेते हैं। तो अभी आपको दिख रहा होगा एक सेटअप जिसमें एक बैटरी है, स्विच है, एक एल्यूमिनियम रॉड है और कुछ कनेक्टिंग वायर्स हैं। तो बेसिकली ये आपको पूरा एक कंप्लीट इलेक्ट्रिकल सर्किट है हमारे पास। बैटरी है, स्विच है, एल्यूमिनियम की रॉड। एल्यूमिनियम की रॉड क्या है भाई, यहाँ पे एक कंडक्टर है और उस कंडक्टर को कनेक्ट किया गया है बैटरी और स्विच के साथ थ्रू कनेक्टिंग वायर्स, ठीक है। अब यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि फिलहाल के लिए हमारे पास जो अभी कंडक्टर है, एल्यूमिनियम रॉड जो है वो सिर्फ एक कंडक्टर है, वो भी मैग्नेट नहीं बना है। क्यों? क्योंकि अभी हमने स्विच को ऑफ करके रखा है, अभी स्विच ऑन नहीं है। ऑफ होने का मतलब ये है कि करंट अभी नहीं बह रहा है, तो जब तक करंट ही नहीं जाएगा कंडक्टर के पास तो फिर वो you know एक मैग्नेट कैसे बनेगा, और अगर मैग्नेट नहीं बनेगा तो उसके पास मैग्नेटिक फील्ड कैसे आएगी। तो अभी के लिए हमारे इस पूरे सेटअप में केवल एक ही मैग्नेट है। कौन सा वाला? ये वाला, ठीक है ना, हॉर्स शू शेप का ये मैग्नेट है और ये परमानेंट मैग्नेट है। जो हम आ, किसी भी कंडक्टर से इलेक्ट्रिक करंट को पास करा करके मैग्नेट बनाते हैं ना, वो तो टेम्परेरी होता है। जैसे ही आप कंडक्टर से इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवाना बंद करोगे वो मैग्नेट खत्म हो जाएगा वहीं पे, ठीक है। लेकिन ये वाला जो मैग्नेट है ये तो परमानेंट है। अब एक काम करते हैं, स्विच ऑन कर लेते हैं। जैसे ही हमने स्विच ऑन किया, करंट ने फ्लो करना शुरू किया। कैसे फ्लो कर रहा है? बैटरी से निकला स्विच, स्विच से कहाँ गया? वायर में गया। वायर से कहाँ जा रहा है? एल्यूमिनियम रॉड में जा रहा है। एल्यूमिनियम रॉड से कहाँ जाएगा? दोबारा बैटरी में जाएगा। अब इस टाइम में आप इस एल्यूमिनियम रॉड को देखना क्या होने वाला है। ये देखो, यहाँ पे एक फोर्स एक्सपीरियंस किया। किसने एक्सपीरियंस किया? तो हमारे इस करंट कैरिंग कंडक्टर यानी कि एल्यूमिनियम रॉड में। इनिशियली हमारे पास जो रॉड थी वो सिर्फ एक क्या था, आप बोल सकते हो कि कंडक्टर था। जैसे ही उसमें हमने you know switch on किया, करंट फ्लो होने लगा। तो जैसे ही वो करंट उसमें गया तो वो क्या बन गया? एक मैग्नेट बन गया। यानी कि अब हमारे पास इस पूरे सेटअप में दो मैग्नेट हैं, एक तो ये वाला रेड वाला और जो दूसरा हमारा ये है current carrying conductor aluminium rod, जिसमें कि अब करंट जा रहा है तो वो मैग्नेट बन गया। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि दो पॉसिबिलिटीज हैं, या तो क्या होगा, एक अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा या एक रिपल्सिव फोर्स लगेगा। तो क्लियरली यहाँ पे आपको देखा कि हमारी जो एल्यूमिनियम रॉड है, जो हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर है, वो रिपल होकर के कहाँ चला गया, आ, हमारे मैग्नेट से, परमानेंट मैग्नेट से दूर चला गया। यानी कि डेफिनेटली यहाँ पे क्या लगा है, एक फोर्स ऑफ रिपल्शन लगा है, है ना। हो सकता है कि आ, ये जो हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर है, तो इसके इस वाले एंड पे हम बोलते हैं कि नॉर्थ पोल आ गया हो, तो इसका नॉर्थ पोल और हमारे करंट कैरिंग कंडक्टर का नॉर्थ पोल आपस में क्या हो गया हो, रिपल कर गए हो, जिसके कारण फोर्स ऑफ रिपल्शन लगा और हमारा जो करंट कैरिंग कंडक्टर है वो आ, हमारे हॉर्स शू मैग्नेट से दूर चला गया। ठीक है, क्या हो अगर हम स्विच ऑफ कर दें? अगर हम स्विच ऑन ऑफ करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये वाला मैग्नेट तो कैसा है, परमानेंट है, ये वाला कैसा है, टेम्परेरी है। जैसे ही आप उसमें करंट के फ्लो को बंद करोगे, अपने आप हम बोलते हैं कि वो कंडक्टर जो है ना, कंडक्टर रह जाएगा, मैग्नेट अब वो खत्म हो जाएगा। तो जब वो मैग्नेट रहा ही नहीं तो कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं हुई। अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड है ही नहीं हमारे कंडक्टर की, तो फिर किसी भी तरीके का फोर्स क्यों लगेगा, है ना। जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे, फिर से हम बोलते हैं कि करंट फ्लो करना शुरू करेगा, वो क्या बन जाएगा, करंट कैरिंग कंडक्टर, यानी कि वो मैग्नेट बन जाएगा। मैग्नेट बनने से मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी और दोनों ही मैग्नेट्स की, यानी कि परमानेंट और हमारे करंट कैरिंग कंडक्टर के दोनों ही मैग्नेटिक की फील्ड जो है ना, वो क्या करेंगी, आपस में इंटरेक्ट करेंगी, जिसके कारण हम बोलते हैं कि हमारी जो रॉड है वो रिपल्शन का उसके ऊपर फोर्स एक्सपीरियंस हुआ है, जिसके कारण वो क्या हो गई है, पीछे चली गई है, रिपल हो गई है, हमारे हमारे परमानेंट मैग्नेट से दूर हो गई है। तो यहाँ पे ये सिमुलेशन इस बात को प्रूव करता है कि हाँ भाई, अगर आप एक करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखोगे तो डेफिनेटली क्या होगा, एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा ही करेगा वो, ठीक है। और जैसे ही आप उस कंडक्टर में करंट का फ्लो बंद कर दोगे, वो मैग्नेट अब रहेगा ही नहीं, वो एक नॉर्मल कंडक्टर बन जाएगा। किसी भी तरह का हम बोलते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड्स के बीच में इंटरेक्शन नहीं होगा और कोई भी फोर्स एक्सपीरियंस नहीं होगा। ठीक है, अब एक काम करते हैं, सवाल ये आता है कि आ, ये जो फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर, इसके डायरेक्शन को हम कैसे चेंज कर सकते हैं? मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या जो फोर्स हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर अभी एक्सपीरियंस कर रहा है, क्या इसके डायरेक्शन को हम चेंज कर सकते हैं? तो आपका जवाब होना चाहिए यस मैम, कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? भाई पढ़ चुके हैं ना ये चैप्टर, तो उसमें हमने सीखा था कि अगर हम मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन चेंज कर दें या अगर हम करंट का डायरेक्शन कर दें तो चेंज कर दें तो जो फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, उसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। कैसे? दो तरीके हैं। जैसे अभी तो आपके पास ये जो परमानेंट मैग्नेट है ना, इसको आप क्या कर दो, घुमा दो, है ना। इसको जब आप अगर घुमा दोगे तो अभी उसका साउथ पोल ऊपर है, नीचे नॉर्थ पोल है। जब आप उसको घुमा दोगे तो नॉर्थ पोल ऊपर आ जाएगा और साउथ पोल नीचे आ जाएगा, यानी कि आपने मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन चेंज कर दिया। तो जब आपने मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन चेंज कर दिया तो ऑब्वियस ही बात है जो फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा होगा हमारा कंडक्टर, उसका डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा। ठीक है, दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका यह है कि आप करंट की फ्लो का डायरेक्शन चेंज कर दो। ठीक है, कैसे करोगे? बैटरी घुमा दो। अभी आपने अपना परमानेंट मैग्नेट घुमाया था, अब एक काम करो, अब आप बैटरी घुमा दो। कैसे घुमाओगे बैटरी? ये देखो, ये घूम गई क्या हमारी बैटरी। ठीक है, अब वायर्स हम बोलते हैं कि अलग तरीके से अरेंज हो गए हैं बैटरी के टर्मिनल्स के साथ। तो ऑब्वियस सी बात है, अब हम बोलते हैं कि करंट की फ्लो का डायरेक्शन चेंज हो गया। देखो अब कहाँ जा रहा है करंट, अब करंट हम बोल रहे हैं कि ऊपर से नीचे जा रहा है। ठीक है, पहले नीचे से ऊपर जा रहा था, अब हमारा करंट ऊपर से नीचे की तरफ जा रहा है। अब क्या होगा, अब देखते हैं कि हमारे इस एल्यूमिनियम रॉड पे कोई असर पड़ा क्या। ये देखो, ये क्या हुआ, अब हमारी एल्यूमिनियम रॉड अट्रैक्ट होकर के कहाँ आ गई है, हमारे आ, इस मैग्नेट के, परमानेंट मैग्नेट के पास आ गई है। इनिशियली क्या हो रहा था, हमारा जो you know aluminium rod है वो रिपल होकर के हमारे परमानेंट मैग्नेट से दूर जा रहा था, लेकिन जैसे ही हमने क्या किया, करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज किया, तो हुआ क्या, फोर्स का डायरेक्शन भी आप बोल सकते हो कि चेंज हो गया, फोर्स चेंज हो गया। और कैसे चेंज हुआ, पहले रिपल्शन का फोर्स लग रहा था, अब अट्रैक्टिव फोर्स लग रहा है, जिसके कारण कंडक्टिंग जो रॉड है वो हमारे परमानेंट मैग्नेट के पास आ गई है अट्रैक्ट होकर के। ठीक है, तो अब तो आप कभी नहीं भूलोगे कि किस तरीके से एक मैग्नेट को, करंट कैरिंग कंडक्टर को, मैग्नेट को जब हम दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो वो एक फोर्स एक्सपीरियंस करता है। दो टाइप के फोर्स हो सकते हैं, या तो वो अट्रैक्टिव होगा या वो रिपल्सिव होगा। ठीक है, फोर्स का डायरेक्शन आप कैसे चेंज कर सकते हो? मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन चेंज कर दो या करंट का डायरेक्शन चेंज कर दो, दो तरीकों से, ठीक है। अब आगे की बात हम करते हैं अपनी स्लाइड्स के ऊपर। अब जो अभी अभी हमने सिमुलेशन सीखा है, उस सिमुलेशन से हमने you know एक चीज़ तो यहाँ पे कंफर्म कर ली है कि करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर जब उसको किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, जो फोर्स you know वो एक्सपीरियंस करता है, तो उस फोर्स के डायरेक्शन को हम कैसे चेंज कर सकते हैं? दो तरीके से। अगर हम करंट के फ्लो का डायरेक्शन रिवर्स कर दें या अगर हम मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन है उसको हम रिवर्स कर दें। तो मैग्नेटिक फील्ड और करंट के डायरेक्शन को अगर हमने रिवर्स किया है तो एक करंट कैरिंग कंडक्टर के अंदर जो you know force लगता है, उसके ऊपर जो फोर्स लगता है उसके डायरेक्शन को भी हम रिवर्स कर सकते हैं। लेकिन माना हमारा जो फोर्स है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसके लिए उसका डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैग्नीट्यूड का क्या? हमने अभी तक करंट कैरिंग कंडक्टर जो फोर्स एक्सपीरियंस करता है उसके मैग्नीट्यूड के ऊपर तो हमने कोई बात ही नहीं करी है। क्या कुछ फैक्टर्स हैं जो कि करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर लगने वाले फोर्स के मैग्नीट्यूड को अफेक्ट करते हैं? हाँ जी बिल्कुल है। कौन है वो? तो वो है B I L, bill. Bill का मतलब क्या होता है? मैग्नेटिक फील्ड, करंट और लेंथ ऑफ the conductor. अगर आपने मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा दी है, कैसे बढ़ा दी है? आपने जो परमानेंट मैग्नेट लिया था ना, वो आप अब स्ट्रॉन्ग वाला ले लो, है ना, एक स्ट्रॉन्ग आप परमानेंट मैग्नेट ले लो। तो जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा आपका मैग्नेट, उतनी स्ट्रॉन्ग होगी क्या मैग्नेटिक फील्ड। तो जब आपकी मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रॉन्ग हो जाएगी तो जो फोर्स लग रहा होगा हमारे करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर, उसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि फोर्स जो है ना वो स्ट्रांग हो जाएगा। अगर हम बात करेंगे किसकी, करंट की, है ना, जो बैटरी आपने ली है, सपोज इनिशियली आपने अपने एक्सपेरिमेंट में 10 वोल्ट की बैटरी ली थी, अब आप 20 वोल्ट की ले लो, तो जितना ज़्यादा पोटेंशियल डिफरेंस उतना ज़्यादा करंट, यानी कि अब आपके कंडक्टर के ऊपर जो करंट जा रहा है वो ज़्यादा जा रहा है, तो जितना ज़्यादा उसमें करंट जाएगा उतना ही स्ट्रॉन्ग आपका कंडक्टर क्या बन जाएगा, एक मैग्नेट बन जाएगा। क्योंकि हमें पता है कि कंडक्टर और मैग सॉरी करंट और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रिलेशन क्या होता है, जितना ज़्यादा करंट उतनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड, जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड यानी कि आपका जो कंडक्टर है वो उतना ही स्ट्रॉन्ग मैग्नेट हो जाएगा, है ना। तो अगर आपने करंट बढ़ा दिया है, ज़्यादा वोल्टेज की बैटरी ले ली है, करंट बढ़ा दिया है, तो मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, और जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड हम बोलेंगे कि फोर्स का मैग्नीट्यूड भी उतना ही इंक्रीज हो जाएगा। Length, length of the conductor से क्या मतलब है भाई? देखो आपका कंडक्टर कितना भी लंबा क्यों ना हो, है ना, जितना लंबा आपका कंडक्टर जाएगा उतनी ज़्यादा उसमें क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी। जैसे कि इनिशियली अगर आपका कंडक्टर इतना है तो इसमें सपोज इतनी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई है, लेकिन अगर आपने अपने कंडक्टर की लेंथ बढ़ा ली है तो अब देखो ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, और जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी कंडक्टर पे लगने वाला जो फोर्स है वो उतना ही स्ट्रांग होगा, ठीक है। तो करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर जो फोर्स लगता है उस फोर्स के डायरेक्शन को चेंज करने के लिए आप मैग्नेटिक फील्ड और करंट के डायरेक्शन को चेंज कर सकते हो, और करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर लगने वाला जो फोर्स है उसके मैग्नीट्यूड को चेंज करने के लिए, या आप उसको बोल सकते हो कि उसके मैग्नीट्यूड के ऊपर कौन कौन सी चीज़ें you know depend करता है वो, तो B I L, magnetic field, current और लेंथ ऑफ द कंडक्टर, खत्म बात, ठीक है। अब अगर आपको ये वाला टॉपिक समझ में आ गया है ना, तो अब आपके लिए इलेक्ट्रिक मोटर का समझना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। अच्छा, एक चीज़ और है, एक होता है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। अभी हमने Maxwell's right hand thumb rule पढ़ा था, अब हम बात कर रहे हैं फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल की। ये रूल हमको क्या बताता है कि जब एक करंट कैरिंग कंडक्टर को हम किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो जो फोर्स प्रोड्यूस होता है ना, तो बेसिकली उस फोर्स का डायरेक्शन क्या है, है ना। जब हम एक करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो फोर्स एक्सपीरियंस करता है, लेकिन उस फोर्स का डायरेक्शन क्या है उसे पता करने के लिए हम फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल यूज करते हैं, ठीक है। इस रूल के according if the fore finger, thumb and middle finger of left hand are stretched mutually perpendicular to each other, यानी कि लेफ्ट हैंड का थंब, इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर तीनों को ही हम स्ट्रेच करें, कैसे कि वो एक दूसरे की क्या हो जाए, 90 डिग्री के एंगल पे हो जाए। देखो थंब है आ, मेरी इंडेक्स फिंगर के 90 डिग्री के एंगल पे, इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर के बीच में भी कितना एंगल है, 90 डिग्री का है, ठीक है। कुछ इस तरीके से हमें अपनी तीनों ही, यानी कि दोनों फिंगर्स और अपने थंब को स्ट्रेच करना है, ठीक है। Such that the forefinger points along the direction of the external magnetic field, यानी कि हमारी जो फोर फिंगर है, ये जो हमारी इंडेक्स फिंगर है, आ, ये क्या बता रही है, ये बता रही है मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, ठीक है। और जो हमारी मिडिल फिंगर है वो क्या बता रही है, मिडिल फिंगर बता रही है करंट के फ्लो का डायरेक्शन। तो जो थंब होगा वो हमें क्या बताएगा, जो फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है हमारा करंट कैरिंग कंडक्टर, उस फोर्स का डायरेक्शन बताएगा। यानी कि इंडेक्स फिंगर बताएगी क्या चीज़ हमें, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, जो हमारी मिडिल फिंगर है वो बताएगी करंट के फ्लो का डायरेक्शन, और हमारा थंब क्या बताएगा, फोर्स का डायरेक्शन, एक्सपीरियंस्ड फोर्स का डायरेक्शन, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं आगे। आगे क्या है हमारे पास, इलेक्ट्रिक मोटर है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर आपको you know previous topic समझ में आया है तो प्रीवियस टॉपिक को ही हम प्रिंसिपल बना देते हैं किसका, इलेक्ट्रिक मोटर का। तो इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल क्या होता है, it is based on the principle that when a rectangular coil is placed in a magnetic field and current is passed through it, two equal and opposite forces act on the coil which rotates it continuously. जब एक रेक्टेंगुलर कॉइल को हम एक you know magnetic field में रखते हैं और उस कॉइल के कॉइल के थ्रू हम करंट पास कराते हैं तो ऑब्वियस सी बात है वो जो कॉइल है वो अब कैसे बिहेव करेगी, एक करंट कैरिंग कंडक्टर की तरह बिहेव करेगी, यानी कि वो एक मैग्नेट बन जाएगी। तो जब एक करंट कैरिंग कंडक्टर को किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो फोर्स एक्सपीरियंस होता ही है। तो उस रेक्टेंगुलर कॉइल में हम बोलते हैं कि दो इक्वल ऑपोजिट फोर्सेज लगेंगे, जिसके कारण कॉइल क्या हो जाएगी, गोल गोल घूमेगी कंटिन्यूसली। कैसे? तो प्रिंसिपल आपको समझ में आया। अब हम बात करते हैं किसकी, कंस्ट्रक्शन की। तो एग्जाम में आता है कंस्ट्रक्ट, मतलब आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रिक मोटर को कंस्ट्रक्ट करना, तो आप कैसे कंस्ट्रक्ट करोगे? तो सबसे पहले तो आपको बनाना होगा क्या, एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल। ऑब्वियस सी बात है ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल हम बोलते हैं कि एक ही मैग्नेट के नहीं है, अलग अलग मैग्नेट के हैं, ठीक है। नॉर्थ पोल बना लिया हमने, साउथ पोल बना लिया। अब इन दोनों ही पोल्स के बीच में हम क्या रख देंगे, एक आर्मेचर कॉइल, यानी कि एक रेक्टेंगुलर कॉइल रख देंगे, ठीक है। फिर इस एंड को, इस एंड को आप कनेक्ट करेंगे किसके साथ, चलो एक काम करते हैं ना, आर्मेचर कॉइल को हम नाम भी दे देते हैं, क्या नाम देंगे, ए बी सी डी। तो हमने अपनी आर्मेचर रेक्टेंगुलर कॉइल को एक नाम दे दिया ए बी सी डी, ठीक है। अब ये वाला जो एंड है इसको हम कनेक्ट करते हैं किसके साथ, एक स्लिट रिंग के साथ, और उस स्लिट रिंग को हम बोल देते हैं, क्या बोल देते हैं, चलो पी नाम दे देते हैं, क्या नाम देते हैं, पी, ठीक है। ये वाला जो एंड है हमारी कॉइल का उसको हम दूसरी स्लिट रिंग जिसको हम कहते हैं क्यू, ठीक है, तो क्यू स्लिट रिंग के साथ हम कनेक्ट कर देते हैं। अब जो पी वाली स्लिट रिंग है उसको हम कनेक्ट करते हैं किसके साथ, एक कार्बन ब्रश के साथ। उस कार्बन ब्रश का हम नाम रख देते हैं क्या, एक्स, ठीक है। सिमिलरली जो क्यू हमारी स्लिट रिंग है उसके साथ भी हम कनेक्ट करते हैं क्या, एक कार्बन ब्रश, और उस कार्बन ब्रश का हम नाम रख देते हैं क्या, वाई। दोनों ही कार्बन ब्रशेस को हम एक you know wire के थ्रू कनेक्ट करते हैं किसके साथ, एक बैटरी के साथ। तो जो हमारा एक्स कार्बन ब्रश है उसको हमने कनेक्ट किया है अपनी बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ, और जो हमारा वाई वाला कार्बन ब्रश है उसको हमने कनेक्ट किया है आ, अपनी बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ। और हाँ, यहाँ पे बीच में हम बोलते हैं कि एक प्लग की भी आएगी, क्या आएगी, प्लग की भी आएगी। इतने पे सपोज अगर आपको you know पूरा सवाल आ रहा है इलेक्ट्रिक मोटर का मैक्सिमम पाँच मार्क का, तो प्रिंसिपल लिख देना, कंस्ट्रक्शन लिख देना, इतने में आपको तीन मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। इतना सिंपल कंस्ट्रक्शन और इतना सिंपल प्रिंसिपल, इतने में आपको पांच में से केवल तीन मार्क्स, केवल नहीं मतलब तीन मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। अब बारी आती है दो मार्क्स की। दो मार्क्स हम कैसे लूटें? दो मार्क्स के लिए हमको वर्किंग समझानी पड़ेगी। कैसे समझाएंगे? तो एक काम करते हैं, जब हम अपनी प्लग की को इंसर्ट करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है हमारी कॉइल में क्या होने लगेगा, करंट फ्लो होने लगेगा। तो अभी के लिए हम मान के चलते हैं कि हमारी ये जो कॉइल है इसमें करंट कैसा फ्लो हो रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यानी कि करंट जो है ए टू बी जा रहा है, बी टू सी जा रहा है, सी टू डी जा रहा है, ठीक है। कुछ इस तरीके से हमारा करंट जा रहा है। तो एक बार हम क्या करते हैं ना, करंट के फ्लो का हम डायरेक्शन जो ना पता कर लेते हैं। तो करंट इनिशियली गया कहाँ? करंट हम बोलते हैं कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से गया, कहाँ पहुंचा? एक्स वाले कार्बन ब्रश के पास पहुंचा। फिर इसके बाद में पी स्लिट रिंग के पास पहुंचा। पी स्लिट रिंग के पास पहुंचने पर वो कहाँ गया? हमारी जो रेक्टेंगुलर कॉइल है उसके ए बी आर्म पे गया। ए बी आर्म के बाद वो कहाँ पहुंचा? सी डी वाली आर्म पर। मतलब ऑब्वियसली बात है बी सी को क्रॉस करके वो सी डी पे पहुंचा। सी डी के बाद वो कहाँ आया? सी डी के पास आया। सी डी के बाद हम बोलते हैं कि जो हमारी क्यू वाली स्लिट रिंग है तो क्यू स्लिट रिंग के पास पहुंचा, ठीक है, क्यू स्लिट रिंग के पास पहुंचा। क्यू के बाद कहाँ जाएगा? वाई कार्बन ब्रश के पास जाएगा। वाई के बाद कहाँ जाएगा? दोबारा बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पे पहुंच जाएगा, ठीक है। कहाँ पहुंच गया? बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पे पहुंच गया। तो इनिशियली करंट के फ्लो का जो डायरेक्शन है वो कुछ इस तरीके का है कि निकला, एक्स पे गया, एक्स वाले कार्बन ब्रश पे, फिर पी वाले स्लिट रिंग पे, फिर ए बी पे, बी सी पे, सी डी पे, फिर हम बोलते हैं कि क्यू वाली स्लिट रिंग पे, फिर वाई वाले कार्बन ब्रश पे, और फिर कहाँ गया? बैटरी में। तो कुछ ये है हमारे करंट के फ्लो का डायरेक्शन। अब क्या हुआ, जैसे ही हमारी इस रेक्टेंगुलर कॉइल में करंट का फ्लो स्टार्ट हुआ तो हमारी ये जो रेक्टेंगुलर कॉइल है ये क्या बन गई? एक करंट कैरिंग कंडक्टर बन गई। क्या बन गई? एक करंट कैरिंग कंडक्टर बन गई। तो जब ये कंडक्टर, हम बोलते हैं कि करंट कैरिंग कंडक्टर बन गई है, इसका मतलब क्या, इसकी अपनी भी क्या होने वाली है, एक मैग्नेटिक फील्ड होने वाली है। तो इनिशियली हमने इस आर्मेचर कॉइल को, इस रेक्टेंगुलर कॉइल को जिन दो पोल्स के बीच में रखा हुआ था, उन दो पोल्स के बीच में भी तो क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड होगी। तो चलो हम मैग्नेटिक फील्ड बना ही देते हैं। तो ये ग्रीन कलर की मैंने क्या बना दी है, मैग्नेटिक फील्ड बना दी है। ये किसके बीच की है? तो जिस you know दो पोल्स के बीच में आपने अपनी आर्मेचर कॉइल को रखा है ना, उन दो पोल्स के बीच में मैग्नेटिक फील्ड कैसी जा रही है, नॉर्थ से लेकर के साउथ पोल तक जा रही है, ठीक है। अब क्या होगा कि जैसे ही हमारी आर्मेचर कॉइल में करंट बहना शुरू करेगा, वो एक मैग्नेट बन जाएगी, जिसके कारण उसके अपने पास क्या होगी, एक मैग्नेटिक फील्ड होगी, और दोनों की ही मैग्नेटिक फील्ड्स क्या करने लगेंगी, आपस में इंटरेक्ट करने लगेंगी, जिसके कारण हमारी जो आर्मेचर कॉइल है इसके ऊपर एक फोर्स एक्सपीरियंस हो जाएगा, है ना। हमारी आर्मेचर कॉइल के ऊपर क्या होने लगेगा, एक फोर्स एक्सपीरियंस होने लगेगा। इसीलिए मैंने बोला था कि अगर आपको प्रीवियस टॉपिक समझ में आया है तो ये टॉपिक आपके लिए समझना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा। जब भी हम एक करंट कैरिंग कंडक्टर को आ, आप बोल सकते हो कि किसी दूसरे मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उसके ऊपर एक फोर्स लगता है, तो वही चीज़ तो यहाँ भी हो रही है।
हमने अपनी आर्मेचर कॉइल को क्या करवाया है, करंट इससे फ्लो करवाया है। तो ये क्या बन गई है, अब ये करंट कैरिंग कंडक्टर बन गई है। इस करंट कैरिंग कंडक्टर को जब मैंने नॉर्थ और साउथ पोल के बीच से आ रही मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखा तो इस कॉइल पे क्या होगा, एक फोर्स एक्सपीरियंस होगा। कैसे एक्सपीरियंस होगा, क्योंकि ये जो करंट कैरिंग कॉइल है इसकी अपनी भी क्या होगी, एक मैग्नेटिक फील्ड होगी। तो इसकी अपनी मैग्नेटिक फील्ड और ये जो आपको ग्रीन वाली मैग्नेटिक फील्ड दिख रही है, इन दोनों के बीच में क्या होगा, इंटरेक्शन होगा। और इसी इंटरेक्शन के कारण इस रेक्टेंगुलर कॉइल के ऊपर हम बोलते हैं कि एक फोर्स एक्सपीरियंस होगा। अब सवाल ये है कि हम इस फोर्स के डायरेक्शन को पता कैसे करें। तो अभी अभी हमने क्या पढ़ा था, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल पढ़ा था, जिसमें हमने बोला था कि थंब जो होता है वो फोर्स का डायरेक्शन बताता है, जो हमारी इंडेक्स फिंगर है वो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन बताती है, जो हमारी मिडिल फिंगर है वो हमको करंट के फ्लो का डायरेक्शन बताती है। तो यहाँ पे आपको आसानी से पता है कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन क्या है, नॉर्थ से साउथ पोल। तो जिस डायरेक्शन में आपकी मैग्नेटिक फील्ड है उस डायरेक्शन में आप क्या करोगे, अपनी इंडेक्स फिंगर को रख दोगे, यानी कि ऐसे। फिर इसके बाद में जिस डायरेक्शन में करंट जा रहा है उस डायरेक्शन में आप अपनी मिडिल फिंगर रखोगे। कैसे रखोगे, ऐसे रखोगे, है ना, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड ऐसे जा रही है और करंट कहाँ जा रहा है, ए टू बी जा रहा है, है ना, ऊपर की तरफ जा रहा है, इसलिए मैंने अपनी मिडिल फिंगर को क्या किया है, ऊपर की तरफ किया है। अब बचा क्या, हमारा थंब। थंब क्या बता रहा है, थंब बता रहा है फोर्स का डायरेक्शन। तो देखो जरा फोर्स कहाँ लग रहा है, नीचे की तरफ लग रहा है। इसका मतलब क्या होगा, हमारी कॉइल अब घूमने वाली है, है ना, कॉइल क्या होने वाली है, घूमने वाली है। तो क्या होगा, जैसे ही हमारी कॉइल घूमेगी, कैसे घूमेगी भाई, देखो ना, मैग्नेटिक फील्ड ऐसी थी, करंट ऊपर जा रहा था ए टू बी, तो फोर्स कहाँ लगेगा, नीचे की तरफ। तो जब ए बी साइड पे, ये जो ए बी आर्म दिख रही है आपको हमारी कॉइल की, उसके ऊपर फोर्स लगेगा कहाँ, नीचे की तरफ। तो ऑब्वियसली बात है जब फोर्स लगेगा तो हमारी कॉइल क्या होगी, घूम जाएगी। कैसे घूमी, घूमने के बाद हम बोलते हैं कि अब आप बोल सकते हो कि ये जो ए बी आर्म है ना हमारी कॉइल की, ये कहाँ आ गई है, सी डी पे, सी डी की जगह आ गई है, और जो सी डी आर्म है वो कहाँ आ गई है, ए बी की जगह आ गई है। घूम गई ना, हाफ टर्न लिया है, ठीक है ना, आधा टर्न लिया है। तो हाफ टर्न से क्या हुआ, ए बी यहाँ आ गया और सी डी यहाँ आ गया। तो अब अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो यहाँ पे आ जाएगा डी, यहाँ पे आ जाएगा सी, यहाँ पे आ जाएगा बी और यहाँ पे आ जाएगा ए। तो ए बी साइड वहां चली गई, सी डी यहाँ आ गई। क्या सिर्फ आर्म्स, जो हमारी कॉइल है इसकी आर्म्स ही रोटेट करेंगी और कुछ रोटेट नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा। कौन करेगा? ये जो दोनों स्लिट रिंग है ना, ये भी तो घूमेंगी साथ में। क्यों? क्योंकि ये जो ए बी आर्म है, कहाँ गई ए बी आर्म? इनिशियली जो हमारी ए बी आर्म थी, इससे कौन सी वाली स्लिट रिंग कनेक्टेड थी? पी वाली। सी डी से कौन सी कनेक्टेड थी? क्यू वाली। तो जब ए बी और सी डी अपनी अपनी पोजीशंस को इंटरचेंज कर रही है तो दोनों रिस्पेक्टिव उनकी स्लिट रिंग्स भी तो अपनी पोजीशंस को इंटरचेंज करेंगी ना। तो हम बोलते हैं कि पी स्लिट रिंग यहाँ आ जाएगी और क्यू स्लिट रिंग यहाँ आ जाएगी। कार्बन ब्रशेस अपनी जगह से नहीं हिलेंगे, ठीक है, कार्बन ब्रशेस अपनी जगह पर ही रहेंगे, बस स्लिट रिंग घूमेंगे। क्यों? क्योंकि स्लिट रिंग से अटैच्ड कौन है? हमारी रेक्टेंगुलर कॉइल है और इस रेक्टेंगुलर कॉइल के ऊपर हम बोल रहे हैं कि फोर्स लग रहा है, एक तरफ नीचे की तरफ लग रहा है, ए बी साइड में नीचे की तरफ लगा था, और सिमिलरली जो हमारा सी डी साइड था हमारी रेक्टेंगुलर कॉइल का, उसमें भी फोर्स लगा था, लेकिन कहाँ लगा था, ऊपर की तरफ लगा था। कैसे, देखो इस सी डी कॉइल में, इस सी डी आर्म में करंट कहाँ जा रहा था, नीचे की तरफ, तो हम अपनी आप बोल सकते हो कि मिडिल फिंगर को कहाँ रखेंगे, नीचे की तरफ, क्योंकि मिडिल फिंगर क्या बताती है, करंट का डायरेक्शन। तो करंट कहाँ जा रहा था, सी टू डी, तो हम अपनी मिडिल फिंगर को कहाँ रखेंगे, नीचे की तरफ, ठीक है। जो हमारी इंडेक्स फिंगर है वो कहाँ आएगी, मैग्नेटिक फील्ड की तरफ आएगी। तो मैग्नेटिक फील्ड कहाँ से कहाँ तक थी, नॉर्थ से साउथ पोल। तो ये हमने रख दी अपनी मैग्नेटिक फील्ड, ये हमने रख दी क्या, करंट। तो फोर्स कहाँ लग रहा है, फोर्स लग रहा है ऊपर की तरफ। तो ये जो सी डी कॉइल थी, ये या सी डी कॉइल नहीं, कॉइल की जो सी डी आर्म थी, इसके ऊपर फोर्स कहाँ लग रहा था, ऊपर की तरफ इनिशियली। ए बी पे नीचे की तरफ लग रहा था, सी डी पर ऊपर की तरफ लग रहा था। इसीलिए तो जो प्रिंसिपल था हमारी इस इलेक्ट्रिक मोटर का, वो प्रिंसिपल यही था कि जो रेक्टेंगुलर कॉइल है, जब उसके थ्रू करंट फ्लो होता है तो उसके ऊपर दो फोर्सेस लगते हैं, two equal and opposite forces लगते हैं। तो देखो ना, जो ए बी आर्म है उस पर नीचे की तरफ लग रहा है, सी डी जो आर्म है उस पर ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा है। फोर्सेस बराबर है लेकिन कैसे हैं, ऑपोजिट हैं। तो इस ऑपोजिट फोर्स के कारण क्या होगा, हमारी जो कॉइल है वो घूम जाएगी, ए बी वहां चली जाएगी, सी डी यहाँ आ जाएगी, क्यू वहां, क्यू हम बोलते हैं कि यहाँ आ जाएगी और पी हम बोलते हैं कि वहां चली जाएगी, ठीक है। अब एक काम करते हैं, अब जरा करंट की फ्लो का डायरेक्शन हम देखते हैं। इनिशियली तुम्हारा जो करंट है वो कहाँ से कहाँ जा रहा था, बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से निकल करके एक्स वाली जो आप बोलते हो कि you know carbon brush था वहां जा रहा था, ठीक है। कार्बन ब्रश गया, कार्बन ब्रश से के बाद कहाँ जाएगा करंट, अब जो कि हम बोल रहे हैं कि क्यू यहाँ पे आ चुका है स्लिट रिंग, तो अब एक्स कार्बन ब्रश से करंट कहाँ जाएगा, क्यू वाली स्लिट रिंग में जाएगा, पी में नहीं, ठीक है। क्यू से निकल के कहाँ जाएगा, क्यू से निकल के हम बोल रहे हैं कि डी टू सी जाएगा, कहाँ जाएगा, डी टू सी जाएगा, ठीक है। डी टू सी जाने के बाद कहाँ जाएगा, बी ए पे जाएगा, बी टू ए जाएगा। बी टू ए जाने के बाद कहाँ जाएगा, बी ए वाली जो आर्म है उसके साथ कौन सी स्लिट रिंग कनेक्टेड है, पी वाली, तो पी के पास जाएगा। पी से निकलने के बाद वो कहाँ जाएगा करंट, हमारी वाई वाले कार्बन ब्रश के पास जाएगा। वाई से निकलने के बाद कहाँ जाएगा करंट, दोबारा बैटरी में ही चला जाएगा। तो जरा देखो हाफ रोटेशन के बाद क्या करंट के फ्लो का डायरेक्शन चेंज हुआ है, बिल्कुल हुआ है। इनिशियली हम बोल रहे थे कि जो करंट है वो पी स्लिट रिंग से निकल के ए बी, ए बी से सी डी, सी डी से क्यू जा रहा था, लेकिन अब देखो एक्स कार्बन ब्रश से निकल के कहाँ जा रहा है, क्यू वाले पे जा रहा है। क्यू से निकल करके D C, D C to A B, A B to P, P to Y, और कुछ इस तरीके का फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो करंट के फ्लो का जो डायरेक्शन है वो क्या हो गया है, चेंज हो गया है।
I hope सभी को ये चीज़ समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल क्या होता है वो मैंने आपको बता दिया, कंस्ट्रक्शन क्या होता है वो मैंने आपको बता दिया, वर्किंग क्या होती है वो भी मैंने आपको बता दी। इतना पूरा करने पे अगर क्वेश्चन आता है पाँच मा-, पाँच मार्क्स का तो पूरे के पूरे पाँच मार्क्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक मोटर का जो कंसेप्ट है वो बस इतना ही। अब हम जल्दी से आ जाते हैं। अच्छा, ये एक और चीज़ है, the speed of rotation of the motor can be increase by, कैसे इंक्रीज कर सकते हैं मोटर के रोटेशन की speed? Increasing the strength of the current in the coil. Obviously बात है, अगर कॉइल में आप करंट की स्ट्रेंथ बढ़ा दोगे तो वो एक और you know strong current carrying conductor बन जाएगा, यानी कि उसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो और स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। तो दोनों ही मैग्नेटिक फील्ड आपस में ज़्यादा इंटरेक्ट करेंगे तो फोर्स उस पर लगने वाला ज़्यादा होगा, ज़्यादा फोर्स लगेगा जिसके कारण वो तेज़ी के साथ रोटेट करेगी। Increasing the number of turns in the coil, coil में अगर आप नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दोगे तो क्या होगा, ज़्यादा करंट फ्लो होगा, ज़्यादा करंट फ्लो होगा मतलब क्या, ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी, और जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी फोर्स भी उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगेगा। एरिया बढ़ा दोगे, increasing the strength of the magnetic field. तो ये कुछ तरीके हैं जिसके हेल्प से आप मोटर की रोटेशन की स्पीड इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपने आज के लास्ट टॉपिक पे जो कि है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब ये जो लास्ट टॉपिक है हमारे चैप्टर का, ये हमसे क्या बोलता है? देखो हुआ क्या कि हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट से हमको ये पता चला कि जो इलेक्ट्रिक करंट है वो आप बोल सकते हो कि एक मैग्नेटिक इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। तो इस बात को सुन के जो माइकल फैराडे थे वो थोड़े से ऑफेंड हो गए। उन्होंने बोला कि यार ये क्या बात हुई कि क्या केवल इलेक्ट्रिक करंट के पास इतनी पावर है कि वो एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर सकता है, क्या इसका रिवर्स पॉसिबल नहीं है? यानी कि क्या एक मैग्नेटिक फील्ड करंट को इंड्यूस नहीं करवा सकती? तो इसी कंसेप्ट से, इसी आइडिया से आप बोल सकते हो कि एक नया कंसेप्ट निकल करके आया जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे हम इलेक्ट्रिक करंट को इंड्यूस करवा रहे हैं, किसके हेल्प से? तो मैग्नेटिक इफेक्ट या बोल सकते हो कि मैग्नेटिक फील्ड की हेल्प से। अब इसको हम कैसे समझेंगे? बहुत ही जल्दी समझ सकते हैं एक छोटे से सिमुलेशन से। तो चलिए जल्दी से आ जाते हैं हम अपने सिमुलेशन। अब इस सिमुलेशन में आपको दिखाई दे रहा होगा क्या, एक बार मैग्नेट जिसका एक नॉर्थ पोल है और एक साउथ पोल है। सिमिलरली यहाँ पे आपको एक कॉइल दिखाई दे रही होगी और इस कॉइल से क्या कनेक्टेड है, एक बल्ब कनेक्टेड है। तो ये सिमुलेशन बेसिकली, अ, माइकल फैराडे के एक्सपेरिमेंट पे बेस्ड है, क्योंकि मैंने आपको अभी अभी एक्सप्लेन किया कि कैसे माइकल फैराडे जो है ना हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट से थोड़ा सा ऑफेंड हो गए थे कि यार ये क्या बात होती है, क्या मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रिक करंट को प्रोड्यूस नहीं कर सकती? चलो देखते हैं, करके देखते हैं। तो माइकल फैराडे ने क्या किया, वो लेकर के आए इस बार मैग्नेट को किसके पास, इस कॉइल के पास, और इस कॉइल से हम बोलते हैं कि इलेक्ट-, अ, बल्ब जो है कनेक्टेड है। तो माइकल फेराडे ने ये सोचा था कि जैसे ही हम इस बार मैग्नेट को, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ये क्या है, एक मैग्नेट है, तो डेफिनेटली इसके पास क्या होगी, अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड होगी। तो क्या मैग्नेटिक फील्ड के कांटेक्ट में आने से इस कॉइल में इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस होगा, इंड्यूस होगा, और क्या इस इलेक्ट्रिक करंट से ये जो बल्ब कनेक्टेड है कॉइल से क्या वो ग्लो करेगा? तो जैसे ही वो इस बार मैग्नेट को पास लेकर के आए, अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। कितना भी वो मैग्नेट को पास लेकर के क्यों नहीं आ गए अपनी कॉइल के पास, लेकिन जो कॉइल है ना उसमें करंट इंड्यूस नहीं हुआ, ना करंट इंड्यूस हुआ और ना ही हम बोलते हैं कि बल्ब ग्लो करा। अब माइकल फेराडे को ये चीज़ समझ में नहीं आई कि भाई ये क्यों हो रहा है। करंट अगर मैग्नेटिक फील्ड को इंड्यूस करवा सकता है तो मैग्नेटिक फील्ड पलट के करंट को क्यों नहीं इंड्यूस करा देती। तो गुस्से में क्या किया माइकल फेराडे ने, अपने मैग्नेट को, बार मैग्नेट को उठा करके फेंक दिया। जैसे ही उन्होंने फेंका उनको ये रियलाइज हुआ कि यार जैसे ही मैंने ये फेंका तो ये जो बल्ब है ये ग्लो करने लगा। इसका मतलब क्या कि इस कॉइल के अंदर करंट प्रोड्यूस हो गया। कैसे प्रोड्यूस हो गया? इसी मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड के कारण प्रोड्यूस हुआ। तो माइकल फेराडे को you know दिमाग की बत्ती जली उनकी कि अच्छा मतलब ये है कि अगर हम अपने बार मैग्नेट को स्टेशनरी रखते हैं तो स्टेशनरी रखने पर शायद इस कॉइल में करंट इंड्यूस नहीं हो रहा है और बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है, लेकिन अगर इस बार मैग्नेट को हम क्या करें, मूव करते रहें, तो इसका मतलब क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड जो है चेंज होती रहेगी और इस चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड के कारण हमारी कॉइल में करंट इंड्यूस हो जाएगा और हमारा जो इलेक्ट्रिक बल्ब है वो जलता ही रहेगा। ये था क्या माइकल फेराडे का एक्सपेरिमेंट, और इसी से हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का कंसेप्ट यही है कि जब हम मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हैं तो ये चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड एक करंट इंड्यूस कर देता है और इसी को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। अब सवाल ये था कि क्यों ना इस बार मैग्नेट की जगह पे हम एक इलेक्ट्रोमैग्नेट ले आए। इलेक्ट्रोमैग्नेट मतलब क्या, अभी तक जो हम you know पूरे चैप्टर में पढ़ते आ रहे हैं ना इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में, यानी कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर जिसके मतलब कि एक कंडक्टर जिसके थ्रू जब हम इलेक्ट्रिक करंट पास कराते हैं तो वो एक करंट कैरिंग कंडक्टर बन जाता है जो कि एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। तो उसी करंट कैरिंग कंडक्टर को हम इलेक्ट्रोमैग्नेट कहते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुई है, सॉरी उसमें इलेक्ट्रिसिटी थी इसलिए वो क्या बन गया, मैग्नेट बन गया। तो इस बार मैग्नेट की जगह पे हम क्या लेकर के आ गए, एक इलेक्ट्रोमैग्नेट लेकर के आ गए। ठीक है, क्या लेकर के आ गए, बेसिकली हम एक इलेक्ट्रोमैग्नेट लेकर के आ गए। ठीक है, तो हमारे पास ये इनिशियल जो हमारे पास कॉइल थी तो वो थी ही, उसके साथ में एक बल्ब कनेक्टेड था। सिमिलरली हम एक इलेक्ट्रोमैग्नेट लेकर के आए हैं, यानी कि हमारे पास क्या है, ये एक कॉइल है और इस कॉइल को हमने एक बैटरी से कनेक्ट करके रखा है, यानी कि इस कॉइल में आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियस ही बात है, अगर कॉइल में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है तो ये क्या बन गया, एक मैग्नेट बन गया, एक ऐसा इलेक्ट्रोमैग्नेट जिसके पास क्या होगी, एक मैग्नेटिक फील्ड होगी। तो जब हम इस इलेक्ट्रोमैग्नेट को लेकर के आए कहाँ, अपने बेसिकली इस कॉइल को आप प्राइमरी कॉइल बोलोगे और जो दूसरी वाली कॉइल है उसको आप सेकेंडरी कॉइल बोलोगे। तो जब आप अपनी प्राइमरी कॉइल को कॉइल को सेकेंडरी कॉइल के पास लेकर के आए तो जो बल्ब है वो क्या करने लगा, ग्लो करने लगा। तो एक और नई चीज़ समझ में आई कि भाई सिर्फ बार मैग्नेट से जो है ना इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस नहीं हो सकता है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेट से भी करंट इंड्यूस हो सकता है दूसरी कॉइल में, ठीक है। जो हमारी प्राइमरी कॉइल है वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है और जो सेकेंडरी कॉइल है उसमें इलेक्ट्रिक करंट देखो जनरेट हो रहा है ना, बल्ब हमारा ग्लो कर रहा है। लेकिन अब सवाल ये है कि अगर हम कंटिन्यूसली चाहते हैं इस सेकेंडरी कॉइल में करंट को you know induce करना, या हम चाहते हैं कि कंटिन्यूसली हमारी कॉइल में क्या होता रहे, करंट चलता ही रहे, तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, मैग्नेटिक फील्ड को कंटिन्यूसली चेंज करना पड़ेगा। अभी तो हम क्या कर रहे हैं, अभी तो हम मैग्नेटिक फील्ड को थोड़े टाइम के लिए क्या करते हैं, चेंज करते हैं। जैसे कि आ, हमारे पास ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट को जैसे ही हम अपनी सेकेंडरी कॉइल के पास लेकर के आते हैं तो सेकेंडरी कॉइल के रिस्पेक्ट में इस इलेक्ट्रोमैग्नेट की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज हो जाती है। लेकिन कब तक चेंज होगी, एक पर्टिकुलर टाइम तक ही चेंज होगी, है ना। कहीं ना कहीं तो आपको जाकर के अपने इस इलेक्ट्रोमैग्नेट को आपको रखना ही पड़ेगा। तो जैसे ही आप रखोगे तो सेकेंडरी कॉइल के रिस्पेक्ट में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज होना बंद हो जाएगी। जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड चेंज होना बंद हुई, समझ लो वहाँ पे करंट का इंडक्शन जो है वो रुक जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हो कि कंटिन्यूसली करंट का इंडक्शन चलता ही रहे तो आपको एक दूसरे करंट का यूज़ करना पड़ेगा। इस दूसरे करंट को हम क्या कहते हैं, ऑल्टरनेटिंग करंट। नाम से ही समझ में आ रहा है ऑल्टरनेटिंग करंट का मतलब होता है जो कि समय के साथ बदलता है। तो एक काम करते हैं, अभी जो हमारे पास प्राइमरी कॉइल है ना, इसमें हम डीसी की जगह पे अब हम एसी करंट ले आते हैं, यानी कि ऑल्टरनेटिंग करंट ले आते हैं। अब जब इस ऑल्टरनेटिंग करंट को हम कहाँ ले जाएंगे, अपनी सेकेंडरी कॉइल के पास लेकर के चले जाएंगे, तो देखो हमारा जो सेकेंडरी कॉइल है उसमें कंटिन्यूसली करंट इंड्यूस हो रहा है और हमारा जो बल्ब है वो कंटिन्यूसली जल रहा है। क्यों जल रहा है? क्योंकि करंट बाकायदा सेकेंडरी कॉइल में बना हुआ है। क्यों बना हुआ है? क्योंकि सेकेंडरी कॉइल के रिस्पेक्ट में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो चेंज हो रही है। मैग्नेटिक फील्ड चेंज क्यों हो रही है? क्योंकि प्राइमरी कॉइल में अब हमने करंट कौन सा लिया है, ऑल्टरनेटिंग करंट लिया है, एसी करंट लिया है, एक ऐसा करंट जो कि समय के साथ चेंज हो रहा है। तो अगर समय के साथ चेंज होगा करंट तो मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज होगी। क्यों? क्योंकि अभी तक हमने अपने इस सेशन की शुरुआत से हमने ये चीज़ समझ ली है कि भाई current is directly proportional to magnetic field. अगर करंट चेंज होगा तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगी। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि करंट चेंज हो रहा है जिसके कारण मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रही है। मैग्नेटिक फील्ड के चेंज होने के कारण ही सेकेंडरी कॉइल में करंट इंड्यूस होगा और इसी को हम कहते हैं क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। तो चलो जल्दी से हम आ जाते हैं अपनी स्लाइड्स की। I hope simulation से सभी बच्चों को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का कंसेप्ट सभी को समझ में आ गया होगा। बहुत ईजी कंसेप्ट है कि अगर you know Oersted के एक्सपेरिमेंट से ये पता चला है कि करंट मैग्नेटिक फील्ड को इंड्यूस कर सकता है, तो मैग्नेटिक फील्ड पलट के करंट को इंड्यूस क्यों नहीं कर सकती? बिल्कुल कर सकती है, बस उसके लिए कंडीशन इतनी सी रिक्वायर्ड है कि मैग्नेटिक फील्ड को चेंज होना पड़ेगा। जब तक मैग्नेटिक फील्ड कंटिन्यूसली चेंज होती रहेगी तब तक दूसरी कॉइल में आप बोल सकते हो कि करंट इंड्यूस होता ही रहेगा। तो इसीलिए हमने सिमुलेशन से समझ लिया है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या होता है। ये सब वही सारी बातें हैं जो कि हम ऑलरेडी अपने you know पहले पढ़ चुके हैं अपने चैप्टर में, ठीक है। और किस तरीके से हम सर्किट में करंट को इंड्यूस करा सकते हैं, तो या तो आप कॉइल को जो है ना मूव करते रहो, अब कब तक आप कॉइल को मूव करोगे, इससे अच्छा क्या है आप एक ऑल्टरनेटिंग करंट ले लो, ठीक है। फिर इसके बाद में बस आज के सेशन के लिए इतना ही। तो कुल मिलाकर के आज के सेशन में हमने कई सारी बातें कर ली हैं। स्टार्ट हमने किया था ओर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट पे, ख़त्म हमने किया है फेराडे के एक्सपेरिमेंट पे। तो I hope सभी टॉपिक्स हमने अच्छी तरीके से you know सभी बच्चों को समझ में आ गए होंगे, हर एक सिमुलेशन आप सभी को समझ में आया होगा। तो भाई इस सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में हम रिवाइज़ करेंगे अपने इस class 10th के कुछ और नए इंटरेस्टिंग चैप्टर्स को। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।